मेथड में जुड़ना है। Hello and Jai Hind student, welcome back to your own channel Sir Tarun Rupani, exclusive channel for ICSE board students. Yes, we are back and back with a bang. हाँ, हम लगातार लाइव सेशंस ले रहे हैं और ये प्रॉमिस के साथ ले रहे हैं कि चाहे कुछ भी हो जाए, थोड़ा डिले हो सकता है, पर सेशंस तो होके रहेंगे। हाँ, हम रिकॉर्डेड सेशंस भी आपके साथ शेयर कर रहे हैं। अगर आप मेरे साथ टेलीग्राम ग्रुप में जुड़े हैं तो आपके लिए, यस, आपके लिए टेलीग्राम पे हम खूब सारे कंटेंट शेयर कर रहे हैं। हाँ, अब मैं आपको बहुत सारे पीडीएफ्स देने जा रहा हूं जिसमें आपको ढेर सारा ढेर सारा कंटेंट मिलेगा पढ़ने के लिए, वो भी एब्सोल्युटली फ्री। जी हाँ, अगर आप सोचेंगे सर आपके पास कहां से ये सब पीडीएफ आ रहा है, तो all thanks to Educart. Yes, Educart has helped me to create some contents which are exclusively for you people. हाँ, डिस्क्रिप्शन को जरूर चेक करिए जहां पर आपको मिलने वाला है पीडीएफ्स जो आप ड्राइव से डाउनलोड कर सकते हैं। हाँ, चेक करके देखिएगा, आपको ढेर सारे ऐसे कंटेंट मिलने वाले हैं जो फ्री होंगे, वो भी Educart की तरफ से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक है हमारा Acids Bases and Salts. अब आप कहेंगे सर हमारे घर में एसिड्स कहां हैं? अरे भाई, तुम्हारे घर में टॉयलेट क्लीनर के रूप में एसिड यूज हो रहा है, क्या कहते हो? और मैं कुछ ऐसा एसिड बताऊंगा जो तुम्हें यस डेली यूसेज हो रहा है। सही में? चलो मैं एग्जांपल देता हूं। क्या तुम कोल्ड ड्रिंक पीते हो? अरे भाई काला मीठा पानी भाई पीते हो क्या? वो काला मीठा पानी, अरे वो एक कार्बोनिक ड्रिंक है। हाँ, उसमें कार्बोनिक एसिड है। अगर आप कोई कोल्ड ड्रिंक पी रहे हैं यूजुअली तो उस सब में हाँ सोडा वाटर है जी। और, और एग्जांपल दूं एसिड का जो आप यूज कर रहे हैं, आपके घर में अगर कोई सिट्रस फ्रूट है, हाँ भाई लेमन है, टोमेटो है, क्या कहते हैं लेमन टोमेटो, क्या इनमें भी कोई एसिड है? जी, इनमें भी एसिड है। तो जितने भी चीजें जो आपके घर में हैं जिनमें सोर टेस्ट आ रहा है, समझ जाइए खट्टा टेस्ट आ रहा है, समझ जाओ कि वो एसिड है। सही में कभी सोचा नहीं था तुमने ना कि इतने सारे एसिड हम यूज कर रहे हैं और हमने कभी सोचा ही नहीं। जी, यही, यही बेसिक चीज आपको आइडेंटिफाई करनी है। आज हम Acids Bases Salt को कंप्लीटली फिनिश करेंगे एक शॉट में। हाँ, जल्दी जल्दी करेंगे, थोड़ा सा क्विकली इस वीडियो को, यस आपको चैप्टर को पूरा, ये सिलेबस जो है आपका वो 2024 का लेटेस्ट सिलेबस हम कवर कर रहे हैं। हाँ, लेटेस्ट सिलेबस जो आपके बोर्ड में है वो सब कुछ इसी एक वीडियो में हम कवर करने जा रहे हैं। तो जब हम बात करेंगे एसिड की, तो एसिड एक लैटिन वर्ड है एसिडस, जिसका मतलब ही होता है खट्टा। इसका मतलब जो चीजें खट्टी हैं, सोर टेस्ट करती हैं, अब वो दही भी अगर आपके घर में है उसमें भी लैक्टिक एसिड है। आइए अब बहुत सारे ऐसी चीजों को हम समझेंगे जो हमारे आसपास है और एसिड है। पर एसिड की एक डेफिनेशन जो आपको लिखनी है, जो आपके लिए कोटेड डेफिनेशन है। अगर आपसे पूछता है एसिड क्या है, तो आप बोलेंगे एसिड एक ऐसा कंपाउंड है, हाँ एक ऐसा कंपाउंड है जिसमें वन और मोर हाइड्रोजन एटम्स है। इसका मतलब है हाइड्रोजन एटम तो कंफर्म हो गया, और जब इसमें डिसॉल्व करेंगे पानी तो ये हाइड्रोनियम बन जाएगा और हाइड्रोनियम ही एकमात्र पॉजिटिव आयन होगा। तो अब मेरी डेफिनेशन आइए, acid is a compound which produces hydrogen atoms and on adding water produces hydronium atom as the only, sorry, hydronium ions as the only positive charge ions. बस हो गई एसिड की डेफिनेशन। याद मत करो, ठीक है, सोचो मैं क्या कह रहा हूं आपको बस, ठीक है। अब आप देखेंगे कुछ ऐसे एसिड जो आपके घर में मैंने बताया आप यूज कर रहे हैं, आप सिरका डाल रहे हैं अपने, आ, अपने खाने में, यस आपकी मम्मी यूज कर रही है एसिटिक एसिड जिसको हम विनेगर कहते हैं। सर ये क्या होता है, विनेगर क्या होता है? अरे जूट, हाँ आ, कुछ फार्म प्रोडक्ट से, खास करके सोयाबीन, वीट, इनको फर्मेंट करके, इनका सॉलिड फर्मेंट करके बनाया जाता है ये विनेगर। तो ये प्लांट प्रोडक्ट है सच में। और ये तो आप हमेशा यूज कर रहे हैं खट्टे फल जैसे ऑरेंज, लेमन, हाँ नींबू का रस, क्या कहते हैं गर्मी में खूब पिया था आपने लेमन सोडा जी, ये है वो सिट्रिक एसिड आप पी रहे थे। और अगर आपका बटर खराब हो जाए, हाँ अगर बटर खराब हो जाए तो वो रेंसिड हो जाता है, हम इसे कहते हैं, उसमें एसिड कौन सा है, बटरिक एसिड। और अगर आपके पेट की बात करें, हाँ हमारी बॉडी के अंदर खुद भी एसिड है, देखो नेचर ने भी हमारे अंदर एसिड प्रोड्यूस कर रखा है। हमारी स्टमक की वॉल्स में, हमारे स्टमक की लाइनिंग में एक एसिड प्रोड्यूस होता है जिसका नाम है HCl। जी तेजाब जैसा स्ट्रॉन्ग एसिड क्या करता है हमारी बॉडी में ये HCl? अरे भाई ये हमारी बॉडी में अगर जर्म कोई एंटर कर जाता है उसे किल करने मदद करता है। हाँ आपने कुछ खाया जर्म वाला पदार्थ, तो ये HCl हाइड्रोक्लोरिक एसिड आपके स्टमक में आता है, उस जर्म को मार देता है। और आपके बॉडी में जो एंजाइम्स होते हैं उसे भी वो एक्टिवेट करता है, खास करके पेप्सिन को। और कौन सा एसिड है? फॉर्मिक एसिड। कभी आपको मधुमक्खी ने या किसी चींटी ने काटा है, बहुत जलन होती है वहां पर, खास करके मधुमक्खी के डंक मारने से तो बाप रे बेहद पीड़ा होती है। अगर आपको काटा होगा मधुमक्खी ने तो मैं यकीन से कह सकता हूं आप बहुत तड़प रहे होंगे। क्या कहा, काटा था तो वो आपके शरीर में क्या इंजेक्ट कर गई मधुमक्खी, वो बी ने आपके बॉडी में फॉर्मिक एसिड इंजेक्ट कर दिया, उसी का वो जलन है, वो पेन है। अब अगर आप कहेंगे सर उसको मिटाने का आसान रास्ता क्या है, तो चूना लेके लगा दो। हाँ, वो जो पान में चूना लगाते हैं, और यहां तो कुछ लोग क्या करते हैं, आयरन को रब कर देते हैं उस पर, क्योंकि आयरन बेसिक है, समझ गए। एसिड और बेस मिल जाने से क्या होता है, उसमें दर्द में निवारण हो जाता है। और लैक्टिक एसिड कहां मिलेगा, सोर मिल्क में मिलेगा, कर्ड में मिलेगा, दही में भी एसिड है, आप खा रहे हैं। एप्पल में मैलिक एसिड है, और ऑलिव ऑयल में, हाँ आजकल हम लोग खाना ऑलिव ऑयल में पका रहे हैं, है ना, मम्मी लोग ऑलिव ऑयल यूज कर रही हैं, थोड़ा लाइट होता है ना, उसमें है ऑलिक एसिड। टोमेटोज में भी एसिड है, हाँ टमाटर खट्टे होते हैं, कौन सा एसिड है, ऑक्सैलिक एसिड है। फैट्स, चर्बी में स्टेरिक एसिड, ग्रेप्स, टर्मरिंड और एप्पल्स, इन सब में टार्टरिक एसिड है। इमली में, यस, इमली बहुत खट्टी होती है, तो बस जहां खट्टी बात आए, यस, अब याद कर लेना क्या होगा, एसिड होगा। और इवन आपके यूरिन में भी एक एसिड पाया जाता है, नाम है यूरिक एसिड जी। तो कितने एसिड्स हैं आपके आसपास आपने देख लिया, ढेर ढेर सारे एसिड्स हैं जिन जो आपके आसपास हैं, आप यूज भी कर रहे हैं और आप महसूस भी कर रहे हैं। अब आते हैं एसिड्स की कुछ प्रॉपर्टीज के बारे में, कुछ क्लासिफिकेशंस के पहले बारे में। सबसे पहले टाइप्स ऑफ एसिड की जब हम बात करते हैं तो एसिड को जब हम on the base of source से पहचानना चाहें तो मतलब कहां से पाए जाते हैं, इसे कहते हैं सोर्स। सबसे पहला सोर्स है ऑर्गेनिक। जब भी कोई चीज नेचर से प्राप्त हो, हाँ प्लांट एंड एनिमल से प्राप्त हो, उसे कहते हैं ऑर्गेनिक। जैसे ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर्स होती हैं, है ना, जैसे ऑर्गेनिक सीड होती है, उसी तरह ऑर्गेनिक एसिड होता है। एक ऐसा एसिड जो किसी प्लांट सोर्स से पाया गया है, इसीलिए ऑर्गेनिक है, नेचर में प्लांट से निकाला जा रहा है। मैंने थोड़ी देर पहले ही बताया था आपको सिरका, हाँ एसिटिक एसिड जो कि आपके घर में यूज हो रहा है, चाउमीन में मम्मी डाल देती हैं आपके, हाँ आपके इवन कुछ खानों में भी एसिटिक एसिड डाला जाता है क्योंकि वो प्रिजर्वेटिव का काम करता है। तो कैसे बनता है मैंने बताया, वीट, बार्ली और इवन सोयाबीन को फर्मेंट करके, सड़ा गला करके बनता है। सच में देखिएगा, आपकी फ्रिज में रखी होगी इस एसिटिक एसिड की बोतल, चेक करिएगा। और सिट्रिक एसिड ये भी होता है। हाँ, तो ये एसिड कैसे होते हैं, क्योंकि ये ऑर्गेनिक एसिड है, प्लांट से पाए जा रहे हैं, ये वीक एसिड्स होते हैं। और खास बात क्या है, क्योंकि ये वीक एसिड्स हैं तो ये आयंस और मॉलिक्यूल्स में ब्रेक हो जाते हैं, मतलब कंप्लीटली ये आयनाइज नहीं होते हैं, पूरा आयंस नहीं रिलीज करते हैं, थोड़ा आयन थोड़ा मॉलिक्यूल रिलीज करते हैं, इसीलिए वीक एसिड है ये, ठीक। इसीलिए तो मैं पी पा रहा हूं, याद रखिएगा, इसीलिए तो आप और मैं खाने में यूज कर पा रहे हैं। स्ट्रॉन्ग एसिड होगा तो आप खा नहीं पाएंगे, हाँ जल जाएगा भाई, गलती से तुमने एक ढक्कन पी लिया कोई स्ट्रॉन्ग एसिड तो पूरा पैसेज साफ हो जाएगा। समझ गए कि नहीं? अगला है इनऑर्गेनिक एसिड। हाँ, ये एसिड खतरनाक होता है। क्यों? ये वो एसिड्स हैं जो मिनरल से प्राप्त हो रहे हैं, ऑर्गेनिक नहीं है, प्लांट प्रोडक्ट नहीं है, नेचर से नहीं पाया जा रहा है, तो ये मिनरल एसिड है। अब ये एसिड्स जैसे हाइड्रोक्लोरिक एसिड, अब ये स्ट्रॉन्ग एसिड्स होते हैं, इसका मतलब है कि इनको अगर पानी में मिलाया जाए तो ये कंप्लीटली आयंस रिलीज करते हैं, मॉलिक्यूल रिलीज नहीं करते हैं। ध्यान दीजिएगा, स्ट्रॉन्ग एसिड से बच के रहना है आपको। स्ट्रॉन्ग एसिड को हाथ में मत लिखने दीजिएगा, क्योंकि आपके हाथ में ब्लिस्टर्स हो जाएंगे। हाँ भाई, पपड़ी छोड़ देगा हाथ आपका, रिएक्ट कर जाएगा उसके साथ बहुत तेजी से, इसीलिए संभल के यूज करना है। और अब आता है एसिड्स को पता करना है on the basis of concentration. जैसे कॉन्सेंट्रेटेड, जब वर्ड कॉन्सेंट्रेट आए, हाँ, तो समझ जाइए कि पानी कम एसिड ज्यादा। क्या समझ गए? पानी कम एसिड ज्यादा। फॉर एग्जाम्पल, अगर कहीं लैब में आपने देखा कि किसी जार में लिखा है कॉन्सेंट्रेटेड HCl, रिस्क है, don't take, don't take chance. समझ गए क्यों? अगर लैब में किसी जार के ऊपर, किसी बॉटल के ऊपर लिखा हुआ है CONC, short form concentrated HCl, समझ जाओ इस एसिड में एसिड की मात्रा ज्यादा है, पानी की मात्रा कम है, क्योंकि एसिड को डाइल्यूट कर दिया जाता है पानी मिलाकर। समझ गए? तो डाइल्यूट क्या हो गया, समझ गए? जिसमें आप क्या करेंगे, पानी ज्यादा मिलाएंगे और एसिड की क्वांटिटी उसमें कम है। बस उसके आगे क्या लिखा होगा, पहचान क्या होगी, डाइल्यूट, डाइल्यूट एसिड। ठीक है, मैं एग्जांपल दे रहा हूं डाइल्यूट HCl। तो इसका मतलब है इस एसिड में आप थोड़ा रिस्क कम है, है ना। इसका यह मतलब नहीं है कि हम असावधान हो जाएं, केयरफुल रहेंगे जब हम लैब में यूज कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, एसिड को पहचानते हैं on the base of basicity. The keyword is basicity. अब ये क्या होता है, आइए समझते हैं बेसिसिटी को। जब हम किसी एसिड को देखिए, मेरे पास एक एसिड है HCl, ठीक है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, इसमें H प्लस आयंस हैं, पक्की बात है, और इसमें क्लोरीन आयंस है नेगेटिव, ये भी क्लियर है। तो hydronium, hydrogen ion as the positive ion है, डेफिनेशन में बोला था मैंने कि एसिड में क्या होता है, hydrogen as the positive ion होता है, हो गया। अब इस हाइड्रोजन आयन में पानी मिला दें, दैट मींस वाटर ऐड कर दें, तो क्या बन जाएंगे ये दोनों, ये दोनों बन जाएंगे H3O+।
प्लस, और ऐसा होते ही हाइड्रोनियम आयन रिलीज हो गया। क्या रिलीज हो गया? ध्यान से देखिए, हाइड्रोनियम आयंस। कैसे? ये हाइड्रोजन आयन और वाटर से ये कंबाइन हो गया। तो कितने हाइड्रोनियम आयंस एक एसिड रिलीज करता है, इसकी संख्या, इसके नंबर को कहते हैं बेसिसिटी। क्या है basicity? The number of hydronium ions produced in complete ionization of an acid. Acids को अगर आयनाइज करना चाहेंगे, उसमें पानी मिला देंगे, उसे डाइल्यूट फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे, उस समय वो आयंस रिलीज करेगा। जब वो आयंस रिलीज करेगा तो कितने हाइड्रोनियम आयंस वो रिलीज करेगा, उसकी संख्या, उसके नंबर को कहते हैं बेसिसिटी ऑफ एसिड। क्लियर है? अब मोनो, जब भी मोनो शब्द का इस्तेमाल हो समझ जाओ एक। क्या वर्ड है? मोनो मतलब एक। तो अगर कोई एसिड हो जिसमें सिर्फ एक हाइड्रोनियम आयन प्रोड्यूस होता हो तो उसका नाम है मोनोबेसिक एसिड। अब एग्जांपल आपके सामने स्क्रीन पे है, मोनो वर्ड से पहचानना है। The keyword is mono. Mono मतलब सिंगल, है ना? कहीं लिखा हो मोनोक्रोमेटिक मतलब सिंगल कलर, समझ गए? क्या समझ गए? मोनो मतलब वन। तो इसका मतलब है जब ये आयनाइज होता है एसिड तो एक हाइड्रोनियम आयन से प्रोड्यूस करता है। अब आप इसको नाम देखिए, HCl और HBr, हाइड्रोक्लोरिक एसिड और hydrobromic acid, even acetic acid भी, ध्यान से सुन लीजिएगा, कौन सा एसिड? एसिटिक एसिड भी क्या है? ये भी एक मोनोबेसिक एसिड है, भले इसमें हाइड्रोजन थ्री है, पर याद रखिएगा आयनाइजेबल हाइड्रोजन से डिसाइड होता है। किससे? इस हाइड्रोजन से नहीं, बल्कि आयनाइजेबल हाइड्रोजन कितना है उसके अंदर, उससे डिसाइड होता है कि उसकी बेसिसिटी क्या होगी। तो एसिटिक एसिड में होते तो तीन हाइड्रोजन आयंस हैं, पर उसमें से आयनाइजेबल कितना है? एक है, इसीलिए एसिटिक एसिड भी मोनोबेसिक है। समझ गए? अब आते हैं डाई। डाई मतलब क्या होता है? क्या कहते हैं डाई? किसी में लिखा है डाइबेसिक, तो इसका मतलब है डाई मतलब दो। क्या दो? ये दो हाइड्रोनियम आयंस प्रोड्यूस करेगा, ये दो H three O plus ions produce करेगा जब इसको हम आयनाइज करेंगे एसिड। तो क्या है इसका एग्जांपल? सल्फ्यूरिक एसिड। हाँ, सल्फ्यूरिक एसिड में दो, में दो क्या होने वाले हैं? दो सॉल्ट्स प्रोड्यूस होने वाले हैं, क्योंकि ये डाइबेसिक है। डाइबेसिक है तो it will produce two salts. कौन सी दो सॉल्ट प्रोड्यूस करेगा? एक होगी नॉर्मल सॉल्ट और दूसरी प्रोड्यूस करेगा एसिड सॉल्ट। जी हां, क्योंकि ये डाइबेसिक है, दो आयनाइजेबल हाइड्रोजन इसके पास है, दो आयनाइजेबल हाइड्रोजन इसके पास है, इसीलिए दो हाइड्रोनियम आयन रिलीज करेगा और दो स्टेप पे सॉल्ट प्रोड्यूस करेगा।
तो इसका मतलब इसमें, इसमें one normal salt will be produced. एक स्टेप में एक नॉर्मल सॉल्ट ही प्रोड्यूस होगी। अब तो समझ गए होंगे पक्का कि क्या है बेसिसिटी। अब एक और एग्जांपल से समझते हैं, ट्राई। हाँ भाई, ट्राई रिक्शा, क्यों भाई? ट्राई साइकिल, तीन पहियों की साइकिल, मतलब ट्राई मतलब तीन, तो इसका मतलब है इसमें कितने हाइड्रोनियम आयंस प्रोड्यूस होने वाले हैं? तीन। ये एक ऐसा एसिड है कि अगर इसको आयनाइज करोगे तो तीन हाइड्रोनियम आयंस निकलेंगे। और याद रखो, जितने आयनाइजेबल हाइड्रोजन होंगे, जितने आयनाइजेबल हाइड्रोजन होंगे उतनी सॉल्ट्स बनेगी। मतलब सॉल्ट कितनी बनेगी? तीन। इसका मतलब ये तीन सॉल्ट्स बनाएगा तीन स्टेप्स में। कितनी? तीन सॉल्ट्स बनाएगा। अब कहेंगे सर तीन सॉल्ट? हाँ भाई, दो एसिड सॉल्ट बनने वाली है इससे, ऐसे ऐसे, अ, मोनो ट्राइबेसिक एसिड से तीन सॉल्ट्स बननी है, जिसमें दो एसिड सॉल्ट बनेगी और एक नॉर्मल सॉल्ट प्रोड्यूस करेगा। क्या है इसका एग्जांपल? फॉस्फोरिक एसिड। फॉस्फोरिक, देखिए H three P O four, phosphoric acid. हाँ, इसमें तीनों ही हाइड्रोजन जो दिख रहा है एच थ्री, तीनों ही क्या है? आयनाइजेबल हाइड्रोजन है, इसीलिए ये क्या है? Tribasic acid. Basicity of acid clear हो गया, क्योंकि अगर आप बेसिसिटी समझेंगे तो इससे कोरिलेट कर पाएंगे जब हम एसिडिटी करेंगे, एसिडिटी ऑफ बेस करेंगे। क्लियर? आओ आगे बढ़ते हैं। अब आपके पास टॉपिक आ रहा है प्रॉपर्टीज ऑफ एसिड। थोड़ा ध्यान से देखिएगा, ये प्रॉपर्टीज क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है प्रॉपर्टीज ऑफ एसिड, क्योंकि आप इसी से पहचानते हैं हाँ कि एसिड क्या है। मैंने कहा एसिड की पहचान बहुत आसान है, खट्टा टेस्ट, क्या सोर टेस्ट, तो इसीलिए लेमन हो गया, ग्रेप्स हो गया, एप्पल हो गया, टोमेटो हो गया, विनीगर हो गया। कितने सारे मैंने आपके एग्जांपल दे दिए आपके आसपास। अब आता है कि इसका स्टेट कैसे होता है। ज्यादातर आप देखते हैं एसिड जो है लैब में जो आप देख रहे हैं वो आप लिक्विड स्टेट देख रहे हैं। हाँ, आपने लैब में देखा होगा hydrochloric acid, I am very sure sulphuric acid भी देखा होगा, नाइट्रिक एसिड भी देखा होगा, है ना, आपकी लैब में है श्योरली। आप अगर अपने फिजिक्स सॉरी केमिस्ट्री लैब में गए होंगे तो इन, इन एसिड्स को देखा होगा। पर कोई एसिड सॉलिड भी है क्या? हाँ भाई, सॉलिड एसिड का भी एग्जांपल मैंने आपके सामने रखा है, क्योंकि हो सकता है आपसे एमसीक्यू पूछ ले। तो सॉलिड एसिड का एग्जांपल है बोरिक एसिड। सर ये कैसा होता है? अरे भाई बोरिक एसिड का एग्जांपल देता हूं। तुमने अपने कैरम बोर्ड में कुछ पाउडर डाला होगा कैरम बोर्ड को थोड़ा स्मूथ खेलने के लिए, क्या कहते हो? अगर आपके पास कैरम बोर्ड है बड़ा वाला, हाँ कैरम है ना, हाँ, तो जो आप पाउडर डालते हैं एक्चुअली में वो बोरिक एसिड है। नहीं मालूम था? इवन बोरिक एसिड को लिक्विफाइड करके उसमें लिक्विड मिला करके क्लीनिंग के भी काम आता है। This acid is good as a cleaning agent, सच कह रहा हूं। और लिक्विड एग्जांपल का रूप दूं, एसिड का एग्जांपल दूं, HCl या आप सल्फ्यूरिक एसिड ले लीजिए, नॉर्मल लिक्विड एसिड्स है। अब आता है क्या होगा इफेक्ट अगर आपकी स्किन पर एसिड टच कर जाए। इसीलिए मैंने कहा था एसिड को सावधानी बरतिए। आपके घर में अगर एसिड है, खास करके स्ट्रांग वाला, तो उससे बच के रहिए। हाँ, मैंने कहा था आपके घर में टॉयलेट क्लीनर के रूप में भी कई लोग क्या कर रहे हैं, एसिड यूज कर रहे हैं, तेजाब यूज कर रहे हैं। और मैं एक बता दूं कि ये तेजाब बहुत रिस्की है। हाँ, तो क्या होगा अगर आपकी स्किन से टच कर जाए? हमारी स्किन जो है वो प्रोटीन से बनी होती है। क्या हमारी स्किन जो है वो प्रोटीन का पार्ट होती है, और हमारे प्रोटीन से, स्किन के प्रोटीन से रिएक्ट करके वो एक, एक कंपाउंड बनाता है, जिसकी वजह से कलर्ड हो जाता है कंपाउंड। अगर आपको बताऊं कि हमारी स्किन से टच होने पे ब्लिस्टर्स पैदा कर देता है, क्या पपड़ी या फफोले पैदा कर देता है। हाँ, ऊपर से थोड़ी पपड़ी उग जाती है। हाँ, तो कोरोसिव नेचर का होता है। हमारी स्किन का वाटर क्या होता है, वो, वो कोरोड कर देता है। तो सल्फ्यूरिक एसिड अगर आपकी स्किन में टच कर जाएगा तो बड़े आसान से पहचान जाएंगे, है ना। अगर आप लैब से आ रहे हैं और आपकी स्किन कहीं से ब्लैक हो गई है, आपकी उंगलियों के फिंगर्स ब्लैक हो गए हैं, तो आप समझ जाइएगा कि आपने सल्फ्यूरिक एसिड यूज किया है। सल्फ्यूरिक एसिड आपके स्किन को ब्लैक करती है। अगर आपने HCl एसिड यूज किया है तो आपके स्किन का कलर अंबर होने वाला है। और अगर येलो कलर का आपके फिंगर्स हो गए, आपके स्किन हो गया है, तो समझ जाइएगा कि नाइट्रिक एसिड का इस्तेमाल किया है, क्योंकि नाइट्रिक एसिड हमारे स्किन के प्रोटीन से रिएक्ट करती है और जेंथोप्रोटिक एसिड बना देती है। क्या? जेंथोप्रोटिक एसिड बना देती है, ये बनाती है। और यही वो एसिड है जो पीला रंग दे देता है। समझ गए? ये जो पीला रंग आपकी स्किन पे आ रहा है नाइट्रिक एसिड के आने से, याद रखिएगा सारे एसिड्स में नाइट्रिक एसिड ही एक ऐसा एसिड है जो सबसे ज्यादा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट वाला है। क्या? सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग प्रॉपर्टी है नाइट्रिक एसिड के बारे में। फॉर्मूला आप जानते ही हैं नाइट्रिक एसिड का, HNO3। ये इतना स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ये इतना स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है कि ये नॉर्मली मेटल से रिएक्ट करके हाइड्रोजन प्रोड्यूस करता ही नहीं है, सच में, क्योंकि वो उनको ऑक्सीडाइज करके वाटर बना देता है। समझ गए? ये एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग एसिड है, इसीलिए बहुत सावधानी यूज करनी। मैंने कहा था अगर आपके पास ज्यादा जानकारी न हो तो इसीलिए संभल के एसिड्स को यूज करेंगे। और, और देखें, they change the colour of the indicators. अगर हमको टेस्ट पता करना हो एसिड है कि नहीं है, और कैसे टेस्ट करेंगे, आइए तीन इंडिकेटर का इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले litmus की बात करेंगे। हाँ, litmus एक तरह का एल्गा है, एक तरह का डाई है, एक तरह का पदार्थ है जो यस नेचुरल है।
सच में। तो ये अगर ब्लू कलर का है और एसिड से मिलने पे क्या होता है, रेड हो जाता है। याद रखिएगा मॉइस्ट ब्लू होना चाहिए। मॉइस्ट इसलिए क्योंकि अगर ये litmus paper मॉइस्ट होगा तो कलर जल्दी शो करेगा, ठीक है। और ब्लू से रेड हो रहा है, याद रखिए क्या, ब्लू litmus रेड, ब्लू को रेड करता है कौन, एसिड, ध्यान रखेंगे। अब और क्या करता है, मिथाइल ऑरेंज, ये एक तरह का केमिकल, अ, अ, इंडिकेटर है। हाँ, ऑरेंज कलर का होता है, इसलिए नाम ही मिथाइल ऑरेंज। अगर एसिड में मिलाएँगे तो ये पिंक कलर का हो जाएगा, हाँ पिंकी हो जाएगा, क्या पिंक कलर हो जाएगा, कौन, एसिड उसे पिंक कर देगा। एक और इंडिकेटर हम यूज करते हैं, नाम है फिनोप्थिलीन। फिनोप्थिलीन होता कैसा है, ये कलरलेस होता है, एकदम पानी जैसा दिखेगा। आप लैब में देखिएगा आपको दिखेगा एकदम वाटर जैसा दिखेगा, एकदम पानी, यस कलर पानी जैसा ही, क्रिस्टल क्लियर। और अगर एसिड मिलाएँगे तो नो चेंज। तो तीनों तरह से पता कर सकते हैं कि एसिड है कि नहीं है। और सबसे आसान तरीका होगा इस litmus paper का इस्तेमाल करना, सबसे कॉमन है ये litmus का इस्तेमाल करना। मैंने बता दिया एक टाइप का एल्गा है ये। हाँ, अब तो ये तो हो गए टेस्ट आपके, हाँ, एसिड के, कैसे एसिड की प्रॉपर्टी आ रही है, कहां चला गया। हाँ चलिए आगे देखते हैं। और कुछ ऐसे भी सब्सटेंस होते हैं जिसकी महक से आप बता सकते हैं, खुशबू से आप बता सकते हैं कि ये एसिड है कि नहीं है, नहीं मालूम है। अच्छा कुछ एग्जांपल देता हूं, कुछ सब्सटेंस का नाम लेता हूं, जैसे ओनियन, वनीला, क्लोव। अरे वनीला आइसक्रीम भी आती है भाई। और क्लोव क्या होता है, लौंग, लौंग का तेल। और ओनियन तो पक्का आपने घर में, प्याज तो आपने पक्का यूज किया होगा। चलो एक एग्जांपल देता हूं प्याज का। प्याज कहीं कट रहा होता है, पहली बात है तो आंख से आंसू होने लगते हैं, प्याज के कटते ही सारे लोग रोने लगते हैं घर में। क्या कहते हैं, हाँ, क्योंकि उसके अंदर एक स्ट्रॉन्ग क्या है, आ, एसिडिक है, आ, वेपर है जो हमारी आंखों में जाता है और एक तरह का इचिंग पैदा करता है, इरिटेशन पैदा करता है और टीयर ग्लैंड पे उसका इफेक्ट होता है, इसीलिए आप रोने लगते हैं। आप समझ गए कि प्याज कटने में रोना क्यों आता है। अब आता है कि ये एक अलग एक ओडर होती है, इसकी एक अलग खुशबू होती है। अगर हम इसको बेस के साथ, यस, अगर प्याज को कट करते समय बेस के साथ ढक दें, कवर कर दें, तो उसकी स्मेल गायब हो जाएगी। तो क्या कहना चाहते हैं, ऑलफैक्टरी इंडिकेटर। एसिड से इसकी टेस्ट, इसकी स्मेल नहीं जाएगी, पर अगर बेस के साथ कर देंगे, हाँ, कोई बेसिक कंपाउंड से इसको ढक देंगे, कवर कर देंगे, इसकी स्मेल चली जाएगी। तो ऑलफैक्टरी इंडिकेटर स्मेल से पहचानी जाती है। आइए कुछ केमिकल प्रॉपर्टीज करने वाले हैं एसिड की, थोड़ा ध्यान से देखिएगा, ये प्रॉपर्टी वेरी इंपॉर्टेंट है। हाँ, ये प्रॉपर्टी इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये सॉल्ट फॉर्मिंग में मदद करने वाली है। ठीक है, थोड़ा ध्यान से देखेंगे।
सबसे पहले देखेंगे रिएक्शन विथ एक्टिव मेटल। याद रखिएगा एक्टिव मेटल की हम जब बात करते हैं तो those metal, those metal which are above hydrogen in activity series. कौन से metal? Above hydrogen in activity series. आपने रिएक्टिविटी सीरीज या एक्टिविटी सीरीज पढ़ी है मेटल की, जिसमें मेटल्स के नाम लिखे हुए हैं, एक लिस्ट बनी हुई है starting with potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, iron, zinc. याद है ये? याद है लिस्ट? हाँ, इस लिस्ट की बात कर रहा हूं। इस एक्टिविटी सीरीज में जो मेटल हाइड्रोजन से ऊपर है, अगर उनको आप एसिड से रिएक्ट करोगे, they will produce salt and hydrogen. क्या प्रोड्यूस करेंगे? Salt and hydrogen. ध्यान से सुन लीजिए मेरी बात को। एसिड जब रिएक्ट करेगा, मैं लिख रहा हूं आपके लिए, देखिए क्या लिख रहा हूं, ऐसे पहचानिए, रटना नहीं है प्लीज, रटना बंद कर दो, समझो मैं क्या कह रहा हूं। क्या? एसिड प्लस मेटल क्या होगा? एक एसिड मेटल से रिएक्ट करेगा, स्पेशली डाइल्यूट एसिड की बात कर रहा हूं, तो क्या करेगा? सॉल्ट बनाएगा और हाइड्रोजन गैस रिलीज करेगा। ठीक है, हाइड्रोजन गैस के पहचान क्या है? It burns with a pop sound, पट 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 पट, और it burns with a pale blue flame. Hydrogen एक इनफ्लेमेबल गैस है, ठीक है ना। तो जब भी एसिड रिएक्ट करेगा, डाइल्यूट एसिड रिएक्ट करेगा किसी मेटल से, आइए स्क्रीन पे देखें। अब मैग्नीशियम है, ये एक रिएक्टिव मेटल है, HCl से रिएक्ट करा रहे हैं इसको, क्या प्रोड्यूस कर रहा है? एक सॉल्ट निकली, मैग्नीशियम क्लोराइड, याद रखिए ये सॉल्ट है, और साथ में निकल रहा है हाइड्रोजन गैस। हो गया ना रिएक्शन? ध्यान देना है, रटना नहीं है। आप जब भी ऐसा रिएक्शन देखें जिसमें एसिड और मेटल रिएक्ट कर रहे हैं तो सॉल्ट एंड हाइड्रोजन होगा। बट याद रखिएगा कुछ एक्सेप्शंस हमेशा रहेंगे और आपको एक्सेप्शंस पता होने चाहिए। जैसे एक एक्सेप्शन है कि अगर आपने क्या कर दिया, मैं आपने रिएक्ट करा दिया, मान लेते हैं जिंक को, लेट्स से मैंने कहा आपने रिएक्ट करा दिया जिंक विथ नाइट्रिक एसिड। अब क्योंकि नाइट्रिक एसिड एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ये क्या करेगा? सॉल्ट प्लस वाटर पैदा कर देगा। मतलब यहां पर जो सॉल्ट निकलेगी जिंक नाइट्रेट प्लस वाटर पैदा होगा। सर ये क्या कर दिया आपने, रूल तो टूट गया। सर रूल तो टूट गया। तो मैंने कहा था कुछ एक्सेप्शन होंगे और एक्सेप्शन यही है, नाइट्रिक एसिड ऐसा नहीं करता है। Nitric acid does not produce hydrogen. क्यों? क्योंकि वो हाइड्रोजन को ऑक्सीडाइज करके क्या बना देता है, देखिए वाटर बना देता है, उसको पानी बना देता है हाइड्रोजन को, है ना। तो कब ऐसा कर सकता है? सिर्फ वन परसेंट डाइल्यूट अगर हम यूज करें नाइट्रिक एसिड तो वो मैग्नीशियम और मैग्नीज से हाइड्रोजन पैदा कर सकता है, अदरवाइज नहीं करता है। तो एक्सेप्शन भी पता होना चाहिए आपको, ठीक है। बेसिक रूल पता चल गया आपको, आइए आगे बढ़ जाते हैं।
अब आगे देखते हैं reaction of acid with base. जब भी एसिड बेस रिएक्ट करेंगे दोनों एक दूसरे की प्रॉपर्टी को डिस्ट्रॉय कर देंगे। इसीलिए मैंने कहा था आपके पेट में हो रही है जलन, अरे राम पेट जल रहा है, हाँ पेट में खट्टे खट्टे डकार आ रहे हैं। कभी कभी ऐसा होता है, हाँ ऐसा तब होता है जब आप टाइमली खाना नहीं खाते हैं, कुछ लंबे समय तक आप भूखे रह जाते हैं, हाँ किसी वजह से आपने नहीं खाया लंबे समय तक, है ना, पेट में से कुछ खट्टे डकार आ रहे होते हैं। तो क्या है वो, आपके स्टमक में HCl एसिड प्रोड्यूस हो रहा था और वो आपके स्टमक की लाइनिंग को ही क्या कर रहा है, बर्न करना शुरू कर दे रहा है, उसी के साथ रिएक्ट करना शुरू कर दे रहा है, जिसकी वजह से आपके अंदर क्या हो रही है, जलन आ रही है पेट में। और उसका इलाज तो आप जानते ही हैं, क्या कहते हैं, कह रहे हैं इनो ले लेंगे हम लोग, पी लेंगे। क्या कह रहे हो तुम लोग, इनो? हाँ इनो ले सकते हो, पर इनो है क्या? इनो एक ब्रांड का नाम है, उसके अंदर है magnesium hydroxide, milk of magnesia है, तो इसीलिए न्यूट्रलाइज हो जाता है। इसीलिए आपके पेट में जो एसिडिक पार्ट है, एसिडिक पार्ट है, आपने जैसे इनो लिया, जिसको मैंने कहा मिल्क ऑफ मैग्नीशिया है, वो उसको न्यूट्रलाइज कर देता है। तो एसिड और बेस क्या करते हैं, एक दूसरे की प्रॉपर्टी को न्यूट्रलाइज कर देते हैं। Acids with react with bases क्या प्रोड्यूस करते हैं, produce salt and water only. Keyword है सॉल्ट एंड वाटर ओनली, इसका मतलब है कोई और पदार्थ निकल गया तीसरा, इसके अलावा प्रोडक्ट निकला तो ये न्यूट्रलाइजेशन नहीं है, ये तो ही प्रोडक्ट्स निकलेंगे। कौन सा दो प्रोडक्ट, सॉल्ट और दूसरा हाइड्रोजन। ये रहा रिएक्शन कॉपर ऑक्साइड। सर ये क्या है, कॉपर ऑक्साइड क्या है? अरे भाई बेस है। सर आप कैसे जानते हैं बेस है? तो all oxides and hydroxides of metal are bases. याद रखोगे, मेटल के ऑक्साइड्स हो या हाइड्रोक्साइड्स हो तो क्या होंगे, बेस होंगे। और कॉपर मेटल है, कॉपर का ऑक्साइड हो गया तो ये बेस है। ये रहा सल्फ्यूरिक एसिड, एसिड और बेस रिएक्ट कर रहे हैं, बन रहा है ये सॉल्ट, ये रही आपकी सॉल्ट और ये रहा आपका water, and this is what is called as neutralisation. ठीक है, थर्ड ध्यान से देखिए, तीसरा, जब भी एसिड्स कार्बोनेट के साथ रिएक्ट करेंगे या बाइकार्बोनेट के साथ रिएक्ट करेंगे, बाइकार्बोनेट्स मतलब हाइड्रोजन कार्बोनेट्स, ठीक है, HCO3, तो इनके साथ रिएक्ट करेंगे तो क्या फॉर्म करेंगे, सॉल्ट फॉर्म करेंगे, वाटर फॉर्म करेंगे और कार्बन डाइऑक्साइड। आओ साबित करें। हाँ, एक एक रिएक्शन आपको जो मैं लिख रहा हूं यही प्रिपेयर करना है, इसके अलावा कुछ नहीं प्रिपेयर करना है। Yes, the reactions that I am writing on the board that is more than sufficient. ठीक है, तो आप देखिए आपके पास है ये एक मेटल कार्बोनेट, क्या है, मैं लिख रहा हूं मेटल कार्बोनेट, क्योंकि कैल्शियम मेटल है, मेटल कार्बोनेट। तो ये कार्बोनेट्स को आपने रिएक्ट किया एसिड के साथ। क्या निकला? सॉल्ट। कहां निकला सॉल्ट? ये रहा कैल्शियम क्लोराइड। और क्या प्रोड्यूस हुआ, पैदा हुआ? वाटर पैदा हुआ, ये रहा वाटर। और क्या प्रोड्यूस हुआ? कार्बन डाइऑक्साइड गैस। एक ऐसी गैस जो ब्रिस्क एफरवेसेंस से प्रोड्यूस होती है, हाँ, जो बुलबुले छोड़ती है, गुड़ुक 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 करके बुलबुले। हाँ भाई, ये एक ऐसी गैस होती है जो लाइम वाटर से अगर रिएक्ट कर दी जाए तो लाइम वाटर को मिल्की बना देती है। क्या कहते हैं? टेस्ट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड आना चाहिए था आपको, ठीक है ना। तो जिस भी, जिस भी रिएक्शन में ऐसा हो रहा है कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस हो रही है, तो आप समझ जाइएगा कि रिएक्टेंट में जरूर कोई कार्बोनेट होगा या हाइड्रोजन कार्बोनेट होगा, जैसे कि मेरे एग्जांपल में है। कैसे पहचान रहे हैं? इस कार्बन डाइऑक्साइड से पहचान रहे हैं। कार्बन डाइऑक्साइड कार्बोनेट रेडिकल्स की या बाइकार्बोनेट रेडिकल्स की पहचान होती है। अब नहीं भूलोगे मेरे कहने पर। चलो और आगे बढ़ते हैं, थोड़ा ध्यान से देखते हैं। अब एसिड अगर रिएक्ट करे किसी सल्फाइट के साथ, किसके साथ? किसी सल्फाइट। ये सल्फाइट क्या होता है? SO3 को बोलते हैं सल्फाइट। थोड़ा स्पेस कम रह गई है, थोड़ा ध्यान देना चाहिए था हम लोगों को, स्पेस और देनी चाहिए थी। यहां पर, यहां पे एक स्पेस होनी चाहिए थी ना, यहां पे एक स्पेस होनी चाहिए, सब पास पास लिखा हुआ है। SO3 सल्फाइट, स्पेस होनी चाहिए थी यहां पर, इसका एंटर मार देना चाहिए था। सल्फाइट, और इसे कहते हैं बाइसल्फाइट, HSO3। तो अगर कोई एसिड सल्फाइट या बाइसल्फाइट से रिएक्ट करेगा तो क्या होगा? तो एसिड प्लस सल्फाइट या बाइसल्फाइट मेटल का होगा, तो, तो क्या होगा? तो एक सॉल्ट निकलेगी फिर से, वाटर निकलेगा फिर से, और निकलेगी सल्फर डाइऑक्साइड गैस। तो इसका मतलब है आपकी ये गैस जो है आपको बता देगी कि वो कंपाउंड क्या है, कोई ना कोई सल्फाइट या बाइसल्फाइट है। आइए एक रिएक्शन देखते हैं, स्क्रीन पर देखिए रिएक्शन। ये रहा आपका calcium sulphite. Calcium sulphite react कर रहा है HCl एसिड से, तो एक सल्फाइट हो गया, एक एसिड हो गया, प्रोड्यूस कर रहा है सॉल्ट। कौन सी सॉल्ट है? कैल्शियम क्लोराइड। ठीक है, कहां से आया कैल्शियम? ये रहा कैल्शियम, और यहां से ले लिया क्लोरीन। और क्या प्रोड्यूस हुआ? सॉल्ट आया, वाटर पैदा हुआ और सल्फर डाइऑक्साइड। क्या कहते हैं सल्फर डाइऑक्साइड का टेस्ट बताएंगे आप मुझे? चलिए आप बताइए सल्फर डाइऑक्साइड का टेस्ट। मैं एक कॉमन टेस्ट बता देता हूं आपको। सल्फर डाइऑक्साइड एक बर्निंग सल्फर की स्मेल वाली गैस है। हाँ, किसकी? It burn, it produces the smell of a burning sulphur. क्या कहा आपको मालूम है कहां ऐसी स्मेल आती है? जब पटाखे बजते हैं ना तो एक अजीब सी, हाँ जब आप दिवाली में पटाखे जलाते हैं, बम जलाते हैं ना, तो एक स्मेल आती कि नहीं?
बर्निंग सल्फर। अब आपको बताना है test of sulphur dioxide, hmm, test of sulphur dioxide, जिससे कंफर्म हो कि सल्फर डाइऑक्साइड प्रोड्यूस हो रही है। और याद रखिएगा जब सल्फर डाइऑक्साइड प्रोड्यूस हो रही है तो यह कंफर्म हो जाएगा कि हमारा जो रिएक्टेंट है वो कोई ना कोई सल्फाइट या बाइसल्फाइट है। देखा, टेस्ट है ये, आपको बहुत काम आने वाला है। जब आप एनालिटिकल स्टडीज करेंगे, हाँ, जब लैब में जाएँगे, तब आपके ढेरों काम आने वाले हैं ये सारे टेस्ट हैं। इसीलिए इस प्रॉपर्टी को मैं इतना डिटेल में बता रहा हूं। हाँ, मैं सच कह रहा हूं, आपको ये बहुत काम आने वाला है। अगर आप साइंस लेने वाले हैं आगे, मुझे कभी नहीं भूल पाएँगे जब आप ये सब वीडियोस देख लेंगे। सच कह रहा हूं, इवन आपके सीनियर जो ट्वेल्थ में चले गए, इलेवेंथ में चले गए साइंस लेकर के, वो फिर से मेरा वीडियोस आते हैं और फिर देखते हैं। सच कह रहा हूं, वो फिर से मेरे बनाए हुए वीडियोस जिसमें मैंने आप लोगों के लिए ये चैप्टर्स बनाए हैं, वो फिर से देखते हैं, क्योंकि वो उसको सिंप्लीफाइड लैंग्वेज में देखना चाहते हैं, क्योंकि तब आप क्या हो जाओगे, बहुत एडवांस में चले जाओगे। इसीलिए कह रहा हूं, अगर आपने साइंस लेना है इलेवेंथ ट्वेल्थ में, आप आगे इंजीनियरिंग करना चाहते हैं, डॉक्टरी करना चाहते हैं, तो इसको बेसिक्स को एकदम क्रिस्टल क्लियर करिए, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। Reaction of acid with sulphide, इसका मतलब है अगर एसिड किसी सल्फाइड से रिएक्ट कर जाए, सर ये सल्फाइड कैसे पहचानेंगे, बस एस लिखा होगा, ठीक है। सल्फाइड की पहचान क्या है, एस लिखा होगा। तो एसिड प्लस मेटल सल्फाइड, याद रखिएगा एफ सल्फाइड है, डीई, ध्यान दिया, सल्फाइड है। तो क्या होगा, इस बार फिर से सॉल्ट पैदा होगी और इस बार एक नई चीज पैदा होगी और वो है हाइड्रोजन सल्फाइड गैस। एक सबसे अलग, सबसे अनोखी गैस पैदा होगी, हाइड्रोजन सल्फाइड गैस, जो कि एक एसिडिक गैस है। और खास बात है, जब ये बर्न करती है तो ये pungent smell of rotten egg निकालती है। हाँ, सड़े हुए अंडे की बदबू आती है इससे। क्या? यस, ये इसकी पहचान है हाइड्रोजन सल्फाइड गैस की। जब ये जलती है तो इसके, इसके प्रोड्यूस होने पर लगता है कि कहीं अंडे सड़ रहे हैं। हाँ, सड़ते हुए अंडे की याद आती है। अब आइए स्क्रीन पे देखिए एक रिएक्शन, ये रहा मेटल सल्फाइड, जिंक सल्फाइड, हो गया मेटल का सल्फाइड, रिएक्ट करा रहे हैं एसिड के साथ, ये रहा एक सॉल्ट जिंक क्लोराइड, और ये प्रोड्यूस हो रही हमारी जिंक सल्फाइड गैस। तो जब जब आपको देखेगा कि आपके प्रोडक्ट में, आपके प्रोडक्ट में zinc sulph sorry hydrogen sulphide gas produce हो रही है, कौन सी हाइड्रोजन सल्फाइड गैस प्रोड्यूस हो रही है जो कि, जो कि रॉटन एग की तरह स्मेल करती है, तो समझ जाइएगा कि आपका जो रिएक्टेंट है वो कोई सल्फाइड है।
क्लियर है? कोरिलेट कर रहे हैं, चलो आगे बढ़ते हैं, एक और रिएक्शन देखते हैं। ये थोड़ा सा टेस्टिंग है, तो अर्थात ये, ये जो रिएक्शन हम करेंगे ये आपको बहुत काम आने वाला है सच में। ये रिएक्शन थोड़ा ध्यान से देखिएगा, इस पे बेस अलग से क्वेश्चन बन सकता है। अगर क्लोराइड्स का, हाँ कोई मेटल क्लोराइड ले लेते हैं और या नाइट्रेट लेते हैं, तो ये जब एसिड से रिएक्ट करते हैं तो ये ज्यादातर क्या करते हैं, एक प्रेसिपिटेट पैदा करते हैं। फिर से सुन लीजिए, chlorides nitrates of metal produce precipitate, किस केस में? With the barium and barium and lead. ध्यान देंगे, बेरियम और लेड के साथ अगर क्लोराइड का इस्तेमाल करेंगे, मतलब बेरियम क्लोराइड या लेड क्लोराइड का इस्तेमाल करेंगे और एसिड से रिएक्ट करेंगे, तो आप देखेंगे कि एक प्रेसिपिटेट पैदा होगा, अर्थात इनसॉल्युबल एक कंपाउंड पैदा होगा जो एक्सेस में भी सॉल्युबल नहीं होगा। ठीक, आइए देखें स्क्रीन पे देखिए, ये रहा बेरियम क्लोराइड, हो गया बेरियम का क्लोराइड। याद रखिएगा क्लोराइड भी कह रहा हूं और नाइट्रेट भी कह रहा हूं, इनमें से कोई भी यूज कर सकते हैं। आपने इस्तेमाल किया डाइल्यूट एसिड, जैसे ही आपने इस्तेमाल किया प्रोड्यूस हुआ क्या, बे एक हाइड्रोजन क्लोराइड प्रोड्यूस हुआ और प्रोड्यूस हो रहा है एक इनसॉल्युबल प्रेसिपिटेट। मैं लिख दे रहा हूं प्रेसिपिटेट, पीपीटी शॉर्ट फॉर्म। ये एरो जो नीचे दिखाई दे रहा है, ऊपर नहीं है एरो, ध्यान दीजिएगा प्लीज। ये एरो आपको लग रहा होगा ऊपर, पर ये मैंने एरो कर दिया नीचे, क्योंकि ये क्या है, एक इनसॉल्युबल कंपाउंड प्रोड्यूस हो रहा है। ये पहचान है, इस व्हाइट प्रेसिपिटेट से पहचान हो जाएगी। क्या चीज, कि ये क्या है, मेटेलिक क्लोराइड है। समझ गए, अब क्लियर है क्या काम करने वाला है। आइए कुछ यूजेस ऑफ एसिड बताएं जो शायद आप कर भी रहे हैं, हाँ शायद आपके घर में हो रहा है। मैंने बताया थोड़ी देर पहले कि बोरिक एसिड आई वॉश में काम आता है, सच में सॉलिड होता है, मैंने बताया था। जिनके पास लेंसेज है ना, उनको लेंस को क्लीन करने के लिए, हाँ जो लोग आंखों में लेंस पहनते हैं, चश्मे की बजाय लेंस पहनते हैं, उनको बोरिक एसिड की जरूरत पड़ती है अपनी लेंस को क्लीन करने की। तो आई वॉश काम आता है, एंटीसेप्टिक के रूप में काम आता है, सिट्रिक एसिड फूड प्रिजर्वेशन के काम आता है, ऑक्सैलिक एसिड, हाँ अगर आपके कपड़ों में कहीं इंक का दाग लग गया है, चलिए अब एक अच्छा हिंट दे देता हूं, अगर कभी आपकी शर्ट में, हाँ कई बार स्टूडेंट्स लगा देते हैं या गलती से लग भी जाता है इंक का दाग, वो छूटता नहीं है। आप कितना भी घड़ी लगा दीजिए, कितना भी सर्फ एक्सेल लगा दीजिए, नहीं छूटता है। तब आप क्या करिए, मार्केट से जाइए और क्या ले लीजिए, ऑक्सैलिक एसिड ले लीजिए। हाँ अपने लैब से ही मांग लेना भाई, अपने लैब में ही लेना। और शर्ट के उस हिस्से में, ध्यान से सुनिएगा, ये अपनी गलती से मत करिएगा, और शर्ट के उस हिस्से में क्या करिएगा, ऑक्सैलिक एसिड लगा दिएगा जहां पे इंक लगा है, इंक का दाग गायब। सर ये सब कहाँ यूज होता है, हम लोग तो नहीं यूज करते हैं। अरे यही तो लॉन्ड्री वाले यूज कर रहे हैं, जहाँ आप कपड़ा ड्राई क्लीन के लिए दे रहे हैं। हाँ, ड्राई क्लीनर के पास ये सब होता है, उनको ये सब राज मालूम होते हैं, समझ गए? वो ये राज का इस्तेमाल करते हैं। तो आज आपको राज मैंने ये क्या कर दिया, यस, ये सीक्रेट क्लियर कर दिया। इंक का दाग लगेगा, ऑक्सैलिक एसिड मिटा देगा। और किस काम आता है, देखिए मैंने कहा था आप ड्रिंक पी रहे हैं, वो काला मीठा पानी जो पी रहे हो तुम, अरे भाई Pepsi, Thums Up, Coca Cola, क्या है भाई ये काला मीठा पानी, सफेद वाला पानी बात कर रहे हो, लिमका, हाँ भाई उन सब में क्या है, सब में कार्बोनिक एसिड। याद रखिएगा उसमें कार्बन डाइऑक्साइड ऐड की गई है वाटर में अंडर प्रेशर, अंडर प्रेशर वो कार्बनिक है, ठीक है, कार्बनिक एसिड है। और टार्टरिक एसिड कहाँ है, बेकिंग पाउडर में। हाँ, आपके घर में बेकिंग पाउडर भी है, केक बनाने के लिए मम्मी इसका इस्तेमाल करती हैं, मालूम है कि नहीं है? केक बनता है कितना सॉफ्ट, क्यों? क्योंकि उसके अंदर टार्टरिक एसिड है। उसी तरह से विनेगर में एसिटिक एसिड है, कुकिंग में काम आता है। और क्लीनिंग ऑफ मेटल के लिए अक्सर कई बार क्या होता है, मेटल की सरफेस जब खराब हो जाती है, ऊपर से रस्ट करने लगती है, तो इवन तब भी हाइड्रोक्लोरिक एसिड उसको क्लीन कर सकता है। इस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं पिकलिंग, क्योंकि इतना स्ट्रांग होता है ना कि ऊपर की सरफेस को क्या करता है, क्लीन कर, डिस्ट्रॉय कर देता है। और बेंजोइक एसिड किस काम आता है, आपने, आपके घर में सॉस होगी, केचप होगा, इनमें मिला होता है बेंजोइक एसिड, एक प्रिजर्वेटिव के रूप में होता है। और तो और नाइट्रिक एसिड से एक्सप्लोसिव और फॉस्फोरिक एसिड से फर्टिलाइजर बनता है। तो अभी तक आपने पढ़ा एसिड्स के बारे में, अब पढ़ रहे हैं हम लोग बेस। एसिड का दुश्मन बेस, एसिड बेस। चलिए समझते हैं बेस के बारे में। आपसे पूछो कि क्या आपने कभी नहाते समय, हाँ मैं तुमसे पूछ रहा हूं, जब तुम नहा रहे थे तो नहाते समय क्या हुआ, साबुन का पानी मुंह में चला गया, ठीक, क्या कहते हो? कभी शैम्पू चला गया है नहाते समय या साबुन मुंह में लग गया है, क्या कहते हैं, थूक दिया होगा पक्का। अच्छा चलो दूसरा एग्जांपल पूछता हूं, क्या कभी आपने नीम की निबोड़ी खाई है क्या? अरे नीम की पत्तियां तो पक्का खाई होगी, या नीम का दतून, गांव वाले तो बहुत करते हैं नीम का दतून, क्या कहते हैं? हाँ हमारे यहां वेदों में लिखा हुआ है, आयुर्वेद में लिखा हुआ है नीम की दतून करना। तो अगर नीम का दतून कभी कर लिया आपने, नीम की जो डंठल होती है ना, डाली होती है सॉफ्ट सी, उससे दांत को रगड़ने को कहते हैं नीम का दतून। हाँ किया है क्या? बहुत कड़वा होता है, बहुत कड़वा होता है। हाँ हम लोग तो कॉलगेट यूज कर रहे हैं, पेप्सोडेंट यूज कर रहे हैं, क्या आप अपने टूथपेस्ट जो यूज कर रहे हैं कभी आपने उसको चखा है? हाँ टूथपेस्ट को कभी टेस्ट किया है? दांत पे तो लगाया होगा, टेस्ट किया है? ठीक। ये सब मैं जितने एग्जाम्पल ले रहा हूं, और एक और एग्जाम्पल दूंगा जो आपको थूकने की याद दिला देगा, ठीक, और वो है करेला। <laughs> <laughs> जितने एग्जाम्पल मैंने लिखे आपको और भी बताए, ये सब क्या है? बेसेस हैं। ये आप सारे बेस, जी ये सारे बेस हैं। तो बेसेस बिटर होते हैं, कड़वे होते हैं, और एसिड्स याद रखोगे सोर टेस्ट, ठीक है। तो वो सारी चीजें जो बी से बिटर, बी से बेस, क्या बी से बिटर और बी से बेस। तो बेसिस कड़वे स्वाद वाले होते हैं। कैसा स्वाद होता है? कड़वा, याद रखना, अब नहीं भूल पाओगे, मैं श्योर हूं। अब क्या लैब में जब जाएंगे या केमिकली डेफिनेशन बताएंगे तो कड़वा लिख देंगे क्या? नहीं, केमिकली डेफिनेशन बताएंगे तो बताएंगे कि बेस या तो मेटेलिक ऑक्साइड होता है या मेटेलिक हाइड्रोक्साइड होता है, और एक और हाइड्रोक्साइड अलाउड है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड। एग्जाम्पल के रूप में लिखता हूं कैल्शियम ऑक्साइड, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। अब कैल्शियम ऑक्साइड बोलोगे, हाइड्रोक्साइड बोलोगे, मैं दोनों को कहूंगा बेस है। याद रखिएगा, मेटल के ऑक्साइड्स या मेटल के हाइड्रोक्साइड्स बेस होते हैं, और ये आयन हाइड्रोनियम आयन से रिएक्ट करते हैं एसिड्स के और सॉल्ट एंड वाटर बनाते हैं, क्योंकि bases and acids reacts together to produce salt and water only. हाँ, अब आता है basic oxide. Again metallic oxide क्या होता है? बेसिक ऑक्साइड होता है। फिर आता है, मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया, basic hydroxide. Again basic oxide में आप एग्जांपल दे सकते हैं कैल्शियम ऑक्साइड का, मैग्नीशियम ऑक्साइड का, और हाइड्रोक्साइड में एग्जांपल दे सकते हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का, सोडियम हाइड्रोक्साइड का। क्या कहते हैं? तो हाइड्रोक्साइड हो गया। अब ये अल्कली कौन है? ये कौन से पेड़ की फूल की कली है भाई? अल्कली तो वो बेसिस जो सॉल्युबल होते हैं आर कॉल्ड एज अल्कलीज। मतलब all bases are not soluble, ध्यान दीजिएगा, only soluble bases are called as alkalis. ध्यान दीजिए कीवर्ड क्या है, ये एक बेसिक हाइड्रोक्साइड है। पहली चीज, ये ऑक्साइड नहीं होता है, ये हमेशा हाइड्रोक्साइड होता है, और पानी में डिसॉल्व होने पर OH minus ion as a negative ion produce करता है। क्या चीज? OH minus ions as the only negative ions produce करता है। ऐसे कंपाउंड को कहते हैं अल्कलीज, या all soluble bases are alkalis. जैसे कि एग्जांपल देता हूं NaOH, sodium hydroxide, potassium hydroxide, ये दोनों ही अल्कलीज हैं। ये दोनों मेटल ऑक्साइड्स थे। क्या हुआ? पानी में मिलाया, OH minus as the, yes, hydroxyl ions as the only negative ions ये लोग प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो ये लोग कौन है? अल्कली। याद रखिएगा, all bases are not becoming alkali, but all alkali are bases, क्योंकि वो बेस से ही बन के आए हैं। क्लियर? ओ ओ फिर से गायब। चलिए स्क्रीन पर आ गया है आपके पास।
हम्म, आगे बढ़ते हैं, रुकना नहीं है हम लोग को। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ बेसेस, तो बेस सॉरी क्लासिफिकेशन, बेस में स्ट्रॉन्ग बेस की बात करते हैं सबसे पहले। टाइप ऑफ बेस है स्ट्रॉन्ग बेस, मतलब क्या? हाँ, स्ट्रॉन्ग का मतलब मसल से नहीं है, स्ट्रॉन्ग का मतलब है कि एक ऐसा बेस अगर उसमें पानी ऐड करें, क्या हो, ऑन एडिंग वाटर प्रोड्यूसेस, क्या प्रोड्यूस करेगा, ओ एच माइनस आयंस। तो समझ जाना, जो पूरी तरह से आयंस पैदा करे, आयनाइजेशन कर जाए, समझ जाओ स्ट्रॉन्ग है। और स्ट्रॉन्ग का एग्जांपल हो गया सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH, या एक और मैंने कहा पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। तो वीक बेस भी होगा, अगर स्ट्रॉन्ग है तो वीक भी होगा। तो वीक बेस क्या करता है, आयनाइज तो करता है, पार्शियली आयनाइज करता है। इसका मतलब है पानी ऐड करने पर कुछ आयंस और कुछ मॉलिक्यूल्स पैदा करता है, ये मॉलिक्यूल्स उसको वीक बना देते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ये एक तरह का वीक बेस है। अब आता है अगला टॉपिक है on the basis of acidity. ये एसिडिटी, हाँ वो पेट वाली जलन वाली एसिडिटी नहीं, एसिडिटी मतलब होता है number of hydroxyl ions produced on ionization. क्या चीज, आओ देखें क्या मैं कह रहा हूं, कितने OH माइनस आयंस, क्या number of OH minus ions produced. अगर किसी बेस का आयनाइजेशन करें अर्थात उसको आयंस बनाएं, पानी में ऐड कर दें, तो वो OH माइनस आयंस रिलीज करेगा। अब कितने रिलीज करेगा उसकी संख्या बताना, क्या चीज, नंबर बताना, इसे कहते हैं एसिडिटी ऑफ बेस। क्या कीवर्ड है, एसिडिटी। अब आता है मोनो, फिर से आ गया सर, फिर से, पर याद रखिएगा इस बार मोनो एसिडिक बेस है। मोनो शब्द जैसे ही आएगा मतलब समझ जाएँगे एक, इसका मतलब है इस बार ये क्या करेगा, produce one O, produce one O H minus ions. मैंने मिसप्रिंटिंग को ठीक कर दिया, देखिए ध्यान से क्या हो रहा है इस बार। ये एक ऐसा बेस है जब इसको आयनाइज कर रहे हैं अर्थात पानी में ऐड कर रहे हैं, आयंस बना रहे हैं, तो देख रहे हैं इसमें सिर्फ एक, only one O H minus ions as the negative ions निकल रहा है, निकल रहा है नेगेटिव आयंस, तो बस कितने निकल रहे हैं, एक, और वो भी OH माइनस आयंस। एग्जाम्पल हो गया सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH। कैसा है ये, मोनो एसिडिक बेस। डाई, डाई याद है ना, डाई मतलब दो, तो इसका मतलब इस बार कितने hydronium ions, sorry hydroxyl ions निकलेंगे, दो। तो इस बार कितने निकलने वाले हैं, टू।
हाँ, टाइपिंग मिस्टेक हो गई है, ध्यान दीजिएगा। तो एक ऐसा, एक ऐसा रिएक्शन जिसमें एक बेस जब आयनाइज कर रहा था तो आयनाइज करते समय दो, दो OH माइनस आयंस प्रोड्यूस कर रहा है। जब वो दो OH माइनस ions as the only negative ions produce करेगा तो वो समझ जाओ कि वो डाई एसिडिक बेस होगा। अब डाई एसिडिक बेस का एग्जांपल है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। क्या कहते हैं? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। और ट्राई भी होगा भाई, जब वन मोनो हो सकता है, डाई हो सकता है, तो ट्राई क्यों नहीं हो सकता? आइए ट्राई की बात करें। ट्राई एसिडिक बेस का एग्जांपल है एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड। देखिए अब ऐसे तो आप इसके नंबर ऑफ OH से ही पहचान लेंगे। यहां पर देखिए OH का नंबर कुछ नहीं है तो वन, यहां पे OH का नंबर क्या है देखिए टू, और यहां पे OH का नंबर थ्री, इससे भी आप पहचान जाएंगे। ध्यान देना है कि ये आयनाइजेबल हाइड्रो, हाइड्रोक्सिल आयंस होने चाहिए। क्या? आयनाइजेबल हाइड्रोक्सिल आयंस प्रोड्यूस कर रहा है। कितने? अगर ट्राई एसिडिक है तो वो तीन पैदा कर रहा है। तीनों के एग्जाम्पल आने चाहिए आपके। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, प्रॉपर्टीज ऑफ अल्कली की बात करते हैं। सबसे पहले फिजिकल प्रॉपर्टी याद रखिएगा, जब हम फिजिकल की बात करते हैं तो हम आउटवर्ड अपीयरेंस की बात करते हैं, इसमें कोई केमिकल का मिलाने की बात नहीं करते हैं। तो जब फिजिकल प्रॉपर्टी की बात करते हैं तो मैंने बताया अल्कली शार्प होती हैं, बिटर टेस्ट होती हैं, कड़वा होती हैं, हाँ कड़वी होती हैं। मैंने एग्जांपल दिया, आपका टूथपेस्ट कड़वा होता है, अगर मुंह में जुबान में लगाओगे ना, टूथ पे टीथ पे नहीं लगा के टंग में लगाओगे थूकने लगोगे, ठीक, समझ गए, बिटर टेस्ट। और कलर चेंज विद इंडिकेटर, आइए इसके कलर चेंज को समझें। तो ये ब्लू में चेंज करता है, बी से बेस, बी से ब्लू। क्या? बी से बेस, बी से ब्लू, तो ये ब्लू बनाता है। अरे किसको बनाएगा ब्लू? रेड litmus को ब्लू बनाएगा, ऐसे याद कर लो, ठीक है। तो बेस ब्लू बनाता है किसको? रेड को बनाता होगा, ऑब्वियसली बात है, ये रेड litmus को ब्लू चेंज करता है, ठीक है। ये litmus paper आपको कहां मिलेंगे? आपके लैब में मिलेंगे। आप देखिएगा आपके पास लैब में litmus paper मिलेंगे, थिन स्ट्रिप ऑफ पेपर मिलेगा आपको। और क्या टेस्ट है? अगर मिथाइल ऑरेंज, जो कि एक ऑरेंज कलर का केमिकल होता है, इस ऑरेंज केमिकल को बेस क्या करता है, अल्कली क्या करता है, येलो में चेंज कर देता है। तो मिथाइल ऑरेंज को क्या कर दिया इसने? Yellow. And last but not the least, अगर फिनोप्थिलीन, जो कि एक कलरलेस लिक्विड होता है, पानी जैसा दिखता है फिनोप्थिलीन, हाँ आप देखेंगे एकदम लगेगा पानी है, यस पानी जैसा, पी मत दीजिएगा, हाँ प्लीज, रिस्की है, बहुत केमिकल है वो। तो वो कलरलेस फिनोप्थिलीन क्या होगा, अगर अल्कली से रिएक्ट करेगा तो पिंक में चेंज हो जाएगा, for colourless to pink, pinky में चेंज कर देता है ये, ठीक है, याद रखेंगे इसको, पिंकी को क्या कहते हैं, कलरलेस टू पिंकी।
ठीक है, अब और टेस्ट क्या है और प्रॉपर्टीज क्या है? कोई भी आप बेस को टच करेंगे तो सोपी फील करेगा। कैसा फील करेगा? हाँ, आपको लगेगा कि वहां पे सोपी है, मत चिकना लगेगा बहुत। हाँ, अपने घर के साबुन की बात कर रहा हूं, है ना, शैम्पू की बात कर रहा हूं, सब क्या है? स्लिपरी टू टच है, सोपी टू टच है। और क्या खास बात है, ज्यादातर जो अल्कलीज हैं, जो स्ट्रॉन्ग बेसेस हैं, वो एक अच्छे इलेक्ट्रोलाइट भी हैं। इलेक्ट्रोलाइट मतलब होता है कि वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करने देते हैं, they allows electricity to pass through it. ठीक है, लिक्विड कंडक्टर्स को हम लोग कहते हैं इलेक्ट्रोलाइट। क्यों इलेक्ट्रोलाइट क्यों है ये लोग? क्योंकि दे हैव आयंस। कौन से आयंस हैं? हाइड्रोक्सिल आयंस हैं। आइए आगे बढ़ते हैं, केमिकल प्रॉपर्टीज के बारे में देखते हैं। तो अगर हम अल्कली की बात करें तो उसमें भी एसिड की तरह ही कुछ प्रॉपर्टीज हैं, केमिकल प्रॉपर्टीज हैं। क्या करते हैं? अल्कलीज एब्जॉर्ब कर लेते हैं कार्बन डाइऑक्साइड को। क्या करते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। जैसे कि ये रहा सोडियम हाइड्रोक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड से रिएक्ट करता है और खुद क्या बन जाता है? कार्बोनेट बन जाता है। तो it absorbs carbon dioxide, yes, ये पहली प्रॉपर्टी है। दूसरा क्या है? ये एसिड से रिएक्ट करता है, बनता है सॉल्ट एंड वाटर। इस प्रोसेस को तो हम लोग जानते ही हैं, न्यूट्रलाइजेशन है, ये तो आप जानते ही हैं। और क्या करता है, ये थोड़ा कलर वाला ध्यान दीजिएगा क्योंकि कलर आपको काम आने वाला है। ये, ये जो एनालिटिकल Chemistry है हमारा चैप्टर, वो पूरा इसी, इसी कंसेप्ट पे बेस्ड है। हाँ, सोडियम हाइड्रोक्साइड और अमोनियम हाइड्रोक्साइड को पहले हम ड्रॉप वाइज ऐड करते हैं सॉल्ट्स में, ड्रॉप वाइज ऐड करते हैं और फिर एक्सेस में ऐड करते हैं, और इसकी वजह से क्या होता है, उस सॉल्ट के प्रेसिपिटेट के कलर में चेंज आता है। वो सॉल्ट पहले प्रेसिपिटेट फॉर्म करती है, अर्थात कोई इनसॉल्युबल सब्सटेंस फॉर्म करती है, उसके रंग से हम बता सकते हैं कि वो कौन सी सॉल्ट है। जी क्या गजब की बात है ना, आप बिना सॉल्ट को जाने, यस, कोई भी बिना सॉल्ट को जाने कि वो सॉल्ट कौन सी है, उसके रंग से बता सकता है इन दो कंपाउंड से। कौन से? सोडियम हाइड्रोक्साइड और अमोनियम ऑक्साइड। ये दोनों अल्कलीज बहुत कमाल की हैं, इसीलिए मैंने कहा ये चैप्टर एनालिटिकल Chemistry बहुत कमाल का चैप्टर है। हाँ, मैंने इस पे भी वीडियो ऑलरेडी आप लोगों के लिए अपलोड कर रखा है। चलिए देखते हैं क्या होगा। ये insoluble, insoluble metallic hydroxides produce करेगा। कब प्रोड्यूस करेगा? जब कोई हैवी मेटल का इस्तेमाल होगा। एग्जाम्पल कॉपर का। कॉपर की पहचान सबसे आसान है कि ये ब्लू कलर का प्रेसिपिटेट प्रोड्यूस करता है। आयरन में क्या होता है? आयरन में दो होता है। पहला होता है डर्टी ग्रीन। अगर डर्टी ग्रीन प्रेसिपिटेट पैदा हो रहा है तो समझ जाओ फेरस Fe2+, क्या Fe2+ प्रोड्यूस कर रहा है। और अगर रेडिश ब्राउन प्रेसिपिटेट पैदा हो रहा है, क्या रेडिश ब्राउन प्रेसिपिटेट पैदा हो रहा है, तो समझ जाओ फेरिक आयंस Fe3+। जिंक में क्या होगा? व्हाइट कलर का प्रेसिपिटेट। देखा, हर, हर मेटल के साथ अलग रंग, अलग कलर प्रोड्यूस करता है। कौन? ये ये हमारा अल्कली, हमारे केस में है कॉपर सल्फेट। जब ये रिएक्ट करता है अमोनियम हाइड्रोक्साइड के साथ, देखिए एक ब्लू कलर का प्रेसिपिटेट फॉर्म करता है। देखा, ये ब्लू रंग बता देता है, अगर मुझे नहीं भी मालूम है कि ये सॉल्ट कौन सी है तो पता चल जाएगा कि कॉपर की सॉल्ट है। इसके हम आयंस को पहचान सकते हैं इस कलर से। ये बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत यूजफुल प्रॉपर्टी है और बहुत आपको काम आने वाली है आगे। यस, पूरा मैंने कहा एंटायर एक चैप्टर एनालिटिकल केमिस्ट्री इसी एक प्रॉपर्टी को बहुत एलोबरेट करके बताया गया इस एक प्रॉपर्टी में, जिसमें हम ड्रॉप वाइज ऐड करेंगे पहले सोडियम हाइड्रोक्साइड मेटल सॉल्ट्स में और फिर एक्सेस में ऐड करेंगे। चलो आगे बढ़ते हैं, वो चैप्टर भी आएगा तो हम फिर करेंगे। When alkalis are warmed with an ammonium salt, हाँ अगर कोई अमोनियम सॉल्ट हो, अमोनियम मतलब NH4 की बनी कोई सॉल्ट, जैसे अमोनियम क्लोराइड, अमोनियम नाइट्रेट, है ना, इसकी सॉल्ट, अमोनियम की बनी सॉल्ट हो तो अमोनिया जरूर निकलेगा। देखिए ये रही अमोनियम सॉल्ट, कैसे मालूम चला? इसमें लिखा है NH4Cl, अमोनियम क्लोराइड, तो क्या प्रोड्यूस हो रहा है? अमोनिया। याद रखिएगा द ओनली बेसिक गैस, एकमात्र बेसिक गैस जो आपके सिलेबस में है वो है अमोनिया। बाकी सारी गैसेस या तो न्यूट्रल है या एसिडिक है, एक अकेली गैस है अमोनिया। कैसे, क्या करती है ये गैस? ये गैस रेड litmus को ब्लू चेंज कर देती है, देखा, और पंजेंट स्मेल तो उसकी होती है अमोनिया की। चलो आगे बढ़ते हैं, कुछ यूजेस ऑफ, हाँ ये यूज आप करते हैं, मैंने बताया था आपके घर में जो साबुन है उसमें अंदर क्या है भाई, साबुन में क्या मिलाया गया है? साबुन में बनाते समय सोडियम हाइड्रोक्साइड मिलाया गया था। सच में ये बात आपको पता नहीं थी। क्या कहते हैं आप, सोडियम हाइड्रोक्साइड अपने ऊपर लगा रहे हैं। और ब्लीचिंग पाउडर किससे बना हुआ है? पोटेशियम हाइड्रोक्साइड से बना हुआ है। हाँ, जो लोग ब्लीच करते हैं ना, यस। और रिफ्रैक्टरी ब्रिक्स, जहां पर ब्रिक्स बन रहे हैं पक्के वाले, जिसमें हाई टेम्परेचर पे भी ब्रेक नहीं होने वाले ब्रिक्स, उनको कहते हैं रिफ्रैक्टरी ब्रिक्स। ये दूसरे सॉल्ट्स को पिघलाने के काम आते हैं। हाँ, किससे बने हैं? मैग्नीशिया से बने हैं, है ना, मतलब मैग्नीशियम के हाइड्रोक्साइड से बने हैं। और ड्राइंग एजेंट के रूप में कौन यूज हो रहा है? कैल्शियम ऑक्साइड। तो ये सब यूजेस हैं। आइए, अगर मुझे पता करना है कि ये एसिड स्ट्रांग है कि वीक है, तो एक तरीका और है, हम उसका यूज करते हैं pH स्केल। क्या होता है pH? क्या है सर? पी वर्ड जो है वो स्मॉल है, क्या? The word P is small and H is capital. P stands for potence.
क्या शब्द है ये? पोटेंस। ये जर्मन वर्ड है जिसका मतलब होता है पावर, और H तो कंफर्म है हाइड्रोजन। तो हाइड्रोजन दोनों में है, ध्यान दीजिएगा, एसिड में भी है, उसमें हाइड्रोनियम आयंस है, और बेसिस में भी है हाइड्रोक्सिल आयन है, दोनों में है। तो पावर कितनी है किसकी? पावर ऑफ पोटेंस मतलब पावर ऑफ हाइड्रोजन, ठीक है, इससे स्ट्रेंथ पता चलती है, ठीक है। तो the pH of a solution is a negative. अगर इसकी बात करें तो ये एक नेगेटिव वैल्यू ऑफ एल्गोरिथम होती है, लॉगरिथम होती है, मतलब माइनस लॉग 10, देखिए ध्यान से, ऑफ हाइड्रोनियम हाइड्रोजन आयंस, ये होता है, ठीक है ना। मतलब हमने क्या किया, हाइड्रोजन के आयंस की वैल्यू को लॉग में निकाला है, ये वैल्यू बताती है, इसका पावर बताती है, ठीक है। ये वैल्यू 1 से 14 के बीच में हो सकती है। कहां से कहां तक हो सकती है? 1 से 14 तक। आइए अभी इसके बारे में थोड़ा डिटेल में बताते हैं। एक इंडिकेटर और आ रहा है यूनिवर्सल, मतलब हर एक अलग अलग एसिड या बेसिस पे अलग अलग कलर बताने वाला एक ही इंडिकेटर है, but it produces different colour with different acids. चलिए एक ऐसा इंडिकेटर जो कई सारे डाइज को मिक्स करके बनाया गया है, ये मिक्सचर ऑफ डाइज से बनाया गया है और अलग अलग एसिड और अल्कली के साथ अलग अलग कलर देता है। जैसे अगर स्ट्रॉन्ग एसिड होगा, ध्यान से सुनिएगा, स्ट्रॉन्ग एसिड होगा तो वो रेड कलर प्रोड्यूस करेगा और उसकी वैल्यू होगी, पीएच वैल्यू होगी 1। तो जितना भी हम टुवर्ड्स 1 की तरफ जाएंगे, ध्यान से सुनिएगा, जितना भी हम टुवर्ड्स 1 की तरफ जाएंगे, 0 की तरफ जाएंगे, हम एसिडिक होते जाएंगे। मैं तुमसे पूछता हूं कि मैं 7 पर हूं, 7 का कलर क्या है? देखिए ग्रीन, ये है वाटर, ये है न्यूट्रल। अगर पानी का पीएच मैं तुमसे पूछूं तो वो न्यूट्रल होगा। कौन सा कलर होगा पानी का? ग्रीन। वाटर इसका सबसे अच्छा एग्जांपल है, ठीक है। आप पानी में पीएच टेस्ट करके देखिएगा, पानी का पीएच टेस्ट करके देखिएगा, उसकी वैल्यू आएगी 7। प्योर वाटर होगा तो पीएच 7 होगा, और अगर 7 से कम आने लगेगा समझ जाइए एसिडिक है, समझ गए। इवन रेन वाटर भी एसिडिक हो जाता है जब पीएच 5 से नीचे चली जाती है, 5.6 या उससे नीचे चली जाती है, हम इस रेन वाटर को एसिडिक रेन वाटर कहते हैं। जानते ही हैं एसिड रेन वाटर इसलिए बन जा रहा है क्योंकि गैसेस जो कार्बन डाइऑक्साइड है, हाँ नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है, सल्फर डाइऑक्साइड है, ये सब एसिडिक गैस हैं, ये पानी से कंबाइन हो जाती हैं और पानी को एसिडिक बना देती है, वो है एसिड रेन। समझ गए ना। तो इनकी पीएच वैल्यू कहां है? हाँ, टुवर्ड्स द जीरो। जितना आप जीरो की तरफ जाएंगे उतना ज्यादा एसिडिक होंगे। तो अगर किसी का पीएच वैल्यू 2 है और किसी का पीएच वैल्यू 5 है तो स्ट्रॉन्ग एसिडिक कौन है? 2 वाला।
समझ गया ना? क्योंकि जितना आप टुवर्ड्स द जीरो बढ़ेंगे उतना एसिडिक होते जाएंगे। इसका रिवर्स कर दीजिए, जितना भी आप टुवर्ड्स 14 जाएंगे, क्योंकि लास्ट वैल्यू क्या है 14, तो 14 अगर होगा, अगर किसी का पीएच वैल्यू, समझ जाइएगा कि वो स्ट्रांगली बेसिक है, है ना। 7 के बाद आगे बढ़ गए, जैसे ही आप बेसिक होते चले जाएंगे और 14 पे आकर के सुपर बेसिक। क्लियर? आप क्लियर है? अब तो पीएच क्लियर है क्या होता है, अब तो समझ गए पीएच क्या है, यूनिवर्सल इंडिकेटर क्या है। अलग अलग एसिड और alkalis के साथ वो अलग अलग कलर शो करता है। आप देखिए कलर चेंज इसमें क्लियरली दिखाई दे रहा है, from green to even red और even from green to blue, है ना। चलिए अभी आपने समझा एसिड, अब बेस और उसके बाद salts. यही तो चैप्टर है, एसिड बेस एंड सॉल्ट। ये पार्ट, सॉल्ट वाला पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये इस साल ऐड हुआ है। रिड्यूस सिलेबस आपका सारा कट चुका है और बहुत डिटेल में हम करेंगे, सच कह रहे हैं, इसको खूब गहराई से करेंगे, थोड़ा ध्यान से देखना है। चलिए सॉल्ट क्या है? सॉल्ट भी एक कंपाउंड है। अब ये वो कंपाउंड है जो एसिड और बेस के मिलने से प्रोड्यूस हुआ है। A compound which is produced on the combination of acid and base. तो सर वाटर भी पैदा हुआ था। हाँ भाई रुक जा, एक ऐसा कंपाउंड जिसमें पॉजिटिव आयन है पर H प्लस आयंस नहीं है, नेगेटिव आयंस तो हैं बस OH आयंस नहीं है, इसके अलावा पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस हैं। ऐसे कंपाउंड को कहते हैं सॉल्ट। चलो ये तो हो गई डेफिनेशन। क्या है सॉल्ट? एक कंपाउंड है, किससे बना है? या तो टोटल या तो partial replacement of ionizable hydrogen, क्योंकि एसिड में हाइड्रोजन होता है, उसके रिप्लेसमेंट से पैदा होता है सॉल्ट, ठीक है ना। और replacement of ionizable hydrogen of a acid by a metal ion और बाय एन अमोनियम आयन, ठीक है। अगर ऐसा हुआ तो वो सॉल्ट बन जाएगा। अब सॉल्ट के टाइप्स, क्लासिफिकेशन मतलब टाइप्स। सबसे पहला और सबसे कॉमन टाइप है नॉर्मल सॉल्ट। हाँ, घर में तुम जो खा रहे हो क्या खा रहे हो? क्या कहा? टाटा नमक खा रहे हैं सर, ये कह रहे हो? अरे भाई टाटा तो ब्रांड का नाम है, पर वो सॉल्ट जो तुम घर खा रहे हो वो क्या है? टाटा नमक तो तुम सही कह रहे हो, पर वो ब्रांड का नाम है। तुम जो घर में नमक खा रहे हो वही है नॉर्मल सॉल्ट। जी हाँ, वो जो टाटा नमक जो तुम कह रहे हो वो एक्चुअली में NaCl है, सोडियम क्लोराइड है। तो ये एक नॉर्मल सॉल्ट है। सर ये कैसे बनी होगी? आओ मैं एग्जांपल से दिखाता हूं कैसे बनी होगी। इस डेफिनेशन से भी क्लियर हो जाएगा कि आपके घर का नमक कैसे बना होगा। हाँ, अगर, अगर मैं केमिकली बनाऊं तो, है ना, वैसे तो घर का नमक जो आ रहा है वो तो समुद्र से आ रहा है ना, सॉल्टी वाटर से आ रहा है। हमको क्या करना है, एक कंपाउंड लेना है, वो है मैंने लिया बेस सोडियम हाइड्रोक्साइड और मैंने लिया एक एसिड, ले लिया, ध्यान से देखा आपने, सोडियम हाइड्रोक्साइड है, हाइड्रोक्साइड से पहचान गए कि ये बेस है, मेटेलिक हाइड्रोक्साइड है, और ये लिया एसिड, HCl एसिड, दोनों को रिएक्ट कराते हैं NaCl और यहां बना H2O। ये जो NaCl आ रहा है, ये, ये यही है मेरा नॉर्मल सॉल्ट। हाँ भाई यही सॉल्ट है। कैसे बन रहा है देखिए, ये जो हाइड्रोजन है एसिड का, है एसिड का, यही एसिड का सॉल्ट इस मेटल द्वारा रिप्लेस हो जा रहा है। समझ गए? हाँ क्लियर है। मेटल क्या कर रहा है, सोडियम जो कि मेटल है वो इस हाइड्रोजन को यहां से धकेल दे रहा है। क्या कर रहा है? धकेल दे रहा है, बाहर हटा के फेंक दे रहा है बस, और खुद आ जा रहा है क्लोरीन के साथ, बन जा रहा है सोडियम क्लोराइड। अब पूरा ढकेल दे रहा है, पूरा रिप्लेस कर दे रहा है, इसीलिए नाम है नॉर्मल सॉल्ट। जब क्या होगा, कंप्लीट, ध्यान से सुनिएगा क्या होने वाला है, कंप्लीट रिप्लेस हो जा रहा है, पूरा पूरा का पूरा हाइड्रोजन अगर वहां से हटा दे, कोई मेटल हटा दे एसिड से, तो, तो जो सॉल्ट बनेगी वो होगी नॉर्मल सॉल्ट। कीवर्ड याद रखोगे, क्या कीवर्ड है? Complete replacement of ionizable hydrogen. पूरा का पूरा जो हाइड्रोजन था वो पूरा का पूरा क्या किया, देखिए सोडियम ने एक ही हाइड्रोजन एटम है इसके पास, ध्यान से देखिएगा इस रिएक्शन को, सोडियम ने एकमात्र हाइड्रोजन एटम को वहां से धकेल दिया, जब वहां से धकेल दिया, हटा दिया और खुद आके वहां बैठ गया, खुद आके उसकी जगह बैठ गया, सोडियम क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड बन गया, बन गया नॉर्मल सॉल्ट। तो जब कंप्लीट रिप्लेसमेंट कर देगा हाइड्रोजन को, पूरा हाइड्रोजन वहां से क्या हो जाएगा, हट जाएगा एसिड से, तो बनेगी नॉर्मल सॉल्ट। एग्जाम्पल आपके सामने है जो मैंने कर दिया, ये रहा सोडियम क्लोराइड का एग्जाम्पल दिया। आइए आगे बढ़े, थोड़ा सा और आगे बढ़े। अगर क्या हो, एक वर्ड चेंज करेंगे, बस कंप्लीट को हटा करके एक वर्ड यूज कर देंगे, उसके बदले क्या कीवर्ड यूज करेंगे, पार्शियल रिप्लेसमेंट, अर्थात पूरा हाइड्रोजन रिप्लेस नहीं कर पाएंगे, कुछ हाइड्रोजन रह जाएगा, इसे कहेंगे हम लोग एसिड सॉल्ट। याद रखोगे क्या कीवर्ड है, अगर कोई सॉल्ट बनी, किससे बनी, कीवर्ड क्या है, पार्शियल, याद रखिएगा partial replacement of ionizable hydrogen. जैसे कि एक एग्जांपल है dibasic sulphuric acid reacts with sodium hydroxide to produce sodium बाइसल्फेट। सर पहचानेंगे कैसे कि ये एसिड सॉल्ट है? अरे इसको देखो, बीच में क्या है, हाइड्रोजन है इसके बीच में। अगर ये सिर्फ सोडियम सल्फेट होता तो ये नॉर्मल सॉल्ट होती, बीच में ये हाइड्रोजन क्या बता रहा है कि एसिड से पूरा हाइड्रोजन रिप्लेस नहीं हो पाया और पार्शियली हाइड्रोजन क्या हो गया, रिप्लेस हो पाया। इसीलिए ये क्या है, इस हाइड्रोजन की पहचान से बीच में हाइड्रोजन लिखा है, इसी से पहचान जाएंगे कि ये क्या है, एसिड सॉल्ट है। क्लियर? अब आते हैं इसका बंधु, इसका भाई, एसिड का भाई, बेसिक सॉल्ट। हाँ बेसिक है तो क्या होगा, अब इस बार क्या होने वाला है, इस सॉल्ट में, इस सॉल्ट में पार्शियल रिप्लेसमेंट ऑफ हाइड्रोक्सिल होने वाला है। जो OH आयंस थे वो क्या होंगे, पूरी तरह से रिप्लेस नहीं हो पाएंगे। इसके नाम में एक तो पहचान है कि वर्ड लिखा रहेगा बेसिक, तो पहचान जाएंगे कि ये एक बेसिक सॉल्ट है। और अगर फॉर्मूला देखोगे तो इसके नाम के बीच में, नाम के बीच में OH लिखा होगा, समझ जाओगे कितना आसान है बेसिक सॉल्ट। कैसे बनती है, ये बनती है partial replacement of hydroxyl ion. अगर बेस में हाइड्रोक्सिल आयंस होता ही है, आप जानते ही हैं OH as the negative ions होता है, ये पूरी तरह से रिप्लेस नहीं हो पा रहा होता है, पार्शियल रिप्लेस हो पाता है, इसीलिए इसके फॉर्मूले में बाकी पार्शियल रह जाता है, PbOHCl। उसी तरह से मैग्नीशियम OHCl, तो बन जाता है क्या, ये बेसिक सॉल्ट। ये रहा स्क्रीन पर आपको मैं दिखाना चाह रहा हूं कैसे बन रहा है एसिड सॉल्ट और कैसे बन रहा है नॉर्मल सॉल्ट। जरा ध्यान से देखिए। अब आप देखेंगे रिएक्शन में सोडियम नाइट्रेट, ध्यान से देखिए, सोडियम नाइट्रेट सल्फ्यूरिक एसिड के साथ कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड रिएक्ट कर रहा है, टेम्परेचर लेस देन 200 डिग्री है, और क्या प्रोड्यूस हो रहा है, देखिए जो सॉल्ट प्रोड्यूस हो रही है वो एसिड सॉल्ट प्रोड्यूस हो रही है। सर कैसे मालूम एसिड, क्या पहचान बताई थी एसिड की, कि नाम की, नाम के फॉर्मूले में बीच में क्या होगा, हाइड्रोजन होगा। तो इसका मतलब ये जो हाइड्रोजन है जो कि सल्फ्यूरिक एसिड में है, ये पूरी तरह से रिप्लेस नहीं हो पा रहा है। सोडियम यहां से उठ करके एक ही हाइड्रोजन को रिप्लेस कर पा रहा है। हाइड्रोजन दो है, देखिए यहां पर H2 है, पर सोडियम इसमें से सिर्फ एक हाइड्रोजन को क्या कर पा रहा है, रिप्लेस कर पा रहा है। बाकी एक हाइड्रोजन देखिए यहां आ गया, इसका एक हाइड्रोजन बचा है, H2 में से एक बचा है, वो HNO3 के साथ चला जा रहा है, देखा। तो इसीलिए पार्शियल रिप्लेसमेंट हो रहा है, इसीलिए इसका नाम है एसिड सॉल्ट। ये जो सॉल्ट प्रोड्यूस हो रही है ये है एसिड सॉल्ट। और जबकि यहां नीचे देखिए टेम्परेचर मोर देन 200 डिग्री है, वही दोनों रिएक्टेंट्स हैं। देखिए सोडियम नाइट्रेट है, सल्फ्यूरिक एसिड है, दोनों रिएक्टेंट सेम है, पर इसका पूरा हाइड्रोजन यहां से पूरा H2 कौन रिप्लेस कर देगा? एक मेटल रिप्लेस कर देगा। मेरा मेटल है सोडियम, सोडियम ही रिप्लेस करता है, ध्यान दीजिएगा, मतलब मेटल ही रिप्लेस करता है। देखिए ये सॉल्ट कैसी बन गई? नॉर्मल सॉल्ट। कैसे पहचान हुई नॉर्मल सॉल्ट? बीच में हाइड्रोजन या OH नहीं है। देखिए Na2SO4, समझ गए, ये है नॉर्मल सॉल्ट। आइए कुछ सॉल्ट के प्रिपरेशन समझेंगे। ध्यान रखिएगा कि ये प्रिपरेशंस पूछी जाएगी, ध्यान से देखना है। सबसे पहला प्रिपरेशन है सिर्फ कंबाइन कर दो। किसको कंबाइन कर दो? सबसे आसान तरीका है, एक मेटल और एक नॉन मेटल को जोड़ दो, बन गई सॉल्ट। ये रहा लेड और सल्फर, कंबाइन कर दो, बन गया लेड सल्फाइड। दूसरा एग्जांपल देखो, आयरन और सल्फर, आयरन सल्फाइड, सबसे आसान सिंपल नाम है, डायरेक्ट कॉम्बिनेशन। मेटल और नॉन मेटल को कंबाइन करो, एक आयनिक कंपाउंड बनेगा। क्या? एक आयनिक कंपाउंड बनेगा, बस बन जाएगी एक सॉल्ट। क्या कहते हो? एक तो बड़ा आसान तरीका हो गया। दूसरा तरीका देखें, बाय कंबाइनिंग, ये भी कॉम्बिनेशन है, बट इस बार कंबाइन क्या हो रहा है, एक एसिड और बेस के बीच में रिएक्शन है। आइए देखें सर, एसिड और बेस, हाँ भाई यहां पर एक एसिडिक ऑक्साइड है। ये कैसा ऑक्साइड होता है? Non metal oxides are usually acidic oxide, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, ये रहा, जैसे सल्फर डाइऑक्साइड। तो नॉन मेटल ऑक्साइड जिसको हम कह रहे हैं एसिडिक ऑक्साइड, एसिड नहीं एसिडिक ऑक्साइड, ध्यान दीजिएगा। और साथ में क्या लेना है, with a basic oxide. Basic oxide क्या होता है? यूजुअली, यूजुअली मेटेलिक ऑक्साइड होते हैं, है ना। ये रहा, ये देखिए बेसिक ऑक्साइड। तो ये एसिडिक ऑक्साइड कंबाइन कर रहा है बेसिक ऑक्साइड के साथ, प्रोड्यूस कर रहा है कंबाइन होने के बाद एक सॉल्ट, ठीक। And this is one example, ये भी कॉम्बिनेशन है, है ना। पीछे क्या था, ऊपर क्या था, ऊपर एलिमेंट्स कंबाइन कर रहे हैं, आयरन और सल्फर दोनों का, दोनों दोनों सिंगल एलिमेंट्स है, कंबाइन करके बन जा रहे हैं एक ionic compound, ferric sulphide, salt बन गई। नीचे देखिए डबल डीकम्पोजिशन, जब डबल आए मतलब दो, इस बार दो कॉम्पोजिशन होने वाला है। ये क्या होता है सर, डबल क्या होता है? व्हेन द एक्सचेंज क्या हो रहा है, म्यूचुअल, कीवर्ड याद कर लीजिए, एक्सचेंज ऑफ रेडिकल्स, याद रखेंगे। ये है डबल डीकम्पोजिशन का मतलब। मतलब इसमें दो सॉल्ट्स होंगी, दोनों सॉल्ट्स एक एक एलिमेंट को अदला बदली कर देंगे। मेरे हाथ को देखा, आओ इसको साबित करें डबल डीकम्पोजिशन है कि नहीं है। जरा स्क्रीन पे देखो, एक सॉल्ट है बेरियम क्लोराइड, पक्का। दूसरी क्या है, एसिड है, क्या है एसिड, हाइड्रोजन सल्फाइड, मतलब सल्फ्यूरिक एसिड। अब क्या होगा, बेरियम जो है, देखिए मैं कलर चेंज कर रहा हूं, बेरियम जो है वो सल्फेट के साथ चला जाएगा, बना देगा बेरियम सल्फेट। देखिए तो वहां का जो हाइड्रोजन है, ये जो यहां का हाइड्रोजन है वो क्लोरीन के साथ चला जाएगा और बना जाएगा हाइड्रोजन क्लोराइड। तो एक एक एलिमेंट क्या हुए, दोनों के रेडिकल्स क्या हो गए, एक्सचेंज हो गए। म्यूचुअल मतलब तुमको एक दिया, तुमसे एक लूंगा, खत्म। समझ गए? यही हो रहा है इसमें, डबल डीकंपोजिशन। क्लियर? एक ऐसा रिएक्शन जिसमें क्या हो, म्यूचुअल एक्सचेंज ऑफ रेडिकल्स हो, दोनों के, इसके इसके पास और इसके उसके पास गए। ठीक है, तो ये दो तरीके हो गए सॉल्ट बनाने के। हाँ, अब आते हैं जिसे हम कहते हैं titration. Yes, very important term, titration. Sir ये क्या नया वर्ड आ गया? एक एसिड और एक अल्कली। याद रखिएगा soluble bases are called as alkali. याद रखिएगा एसिड की प्रॉपर्टी को न्यूट्रलाइज करता है, तो हो रहा न्यूट्रलाइजेशन, पर अल्कली का इस्तेमाल करना है, बेस का नहीं इस्तेमाल करना है सिर्फ। याद रखिएगा ऑल अल्कलीज आर बेसेस, ये ध्यान देना है, बट सॉल्युबल बेसेस हैं। चलो अब इस बार क्या हो रहा है, टाइट्रेशन हो रहा है। कीवर्ड क्या है, टाइट्रेशन। क्या होगा देखिए, ये रहा एक एसिड, रिएक्ट किसके साथ कर रहे हैं, अल्कली के साथ। ध्यान दीजिएगा, मेटल ऑक्साइड्स अगर आपने ले लिया तो टाइट्रेशन नहीं होगा। ठीक है, अब देखिए ये जो अल्कली है ये फिर से क्या कर रही है, सॉल्ट एंड वाटर प्रोड्यूस कर रही है, जो कि इसकी प्रॉपर्टी यही है, प्रोड्यूसेस सॉल्ट, ये रहा घर का नमक और ये रहा पानी, हो गया टाइट्रेशन। हाँ, सिर्फ आपके रिएक्शंस पे ध्यान देना है। ठीक, अब आता है ये रहा, अगर आपने क्या किया, एसिड को किसी इनसॉल्युबल बेस, याद रखिएगा यहां पे सॉल्युबल बेस था इसीलिए मैंने बार बार वर्ड यूज किया अल्कली, कहा था ना टाइट्रेशन में अल्कली चाहिए, पर अब टाइट्रेशन नहीं करना है, आपको कोई भी इनसॉल्युबल बेस लेना है। तो metallic oxides are also bases, याद होगा आपको, कोई भी मेटेलिक ऑक्साइड ले लो, तो जैसे हमने ले लिया मैग्नीशियम ऑक्साइड, ये क्या है, एक इनसॉल्युबल बेस है। किससे रिएक्ट करा रहे हैं, एसिड से, तो एसिड और बेस, पर कैसा बेस है, इनसॉल्युबल बेस है, रिएक्ट कर रहे हैं, फॉर्म कर रहा है सॉल्ट एंड वाटर। तो कई तरीके से सॉल्ट एंड वाटर बन रही है। ध्यान दीजिएगा इस बार क्या लिया है, इनसॉल्युबल बेस लिया, अल्कली नहीं लिया है, सॉल्युबल बेसेस नहीं लिया है। ठीक है, इनसॉल्युबल बेस है, इसीलिए सिर्फ क्या कर लिया, मेटेलिक ऑक्साइड लिया, हाइड्रोक्साइड नहीं लिया। ठीक है, हाँ, हालांकि हर हाइड्रोक्साइड अल्कली नहीं है, ठीक है, क्योंकि हर हाइड्रोक्साइड सॉल्युबल नहीं होता है, जो सॉल्युबल होता है वो नीचे प्रेसिपिटेट फॉर्म नहीं करता है। ठीक, चलो आगे बढ़ते हैं।
By action of alkali on certain metal. इस बार एक अल्कली को मेटल से रिएक्ट कराएंगे, थोड़ा ध्यान दीजिएगा। ये अगेन प्रॉपर्टी किस पे यूज हो रही थी? ये प्रॉपर्टी यूज हो रही थी हमारे चैप्टर में, जिसमें हमने भी थोड़ी देर पहले पढ़ा कि आप एनालिटिकली क्या करेंगे, एनालिटिकल Chemistry में क्या करेंगे, आयंस को बता देंगे कि कौन से आयंस, कौन से कैटायंस हैं उसके कलर से। हाँ, मेटेलिक आयन को उनके रंगों से पहचाना जाता है, ये वो रिएक्शन है। आप देखिए एल्युमिनियम को रिएक्ट कर रहे हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ, क्या फॉर्म कर रहा है? सोडियम एल्यूमिनेट फॉर्म कर रहा है और हाइड्रोजन गैस रिलीज कर रहा है, ठीक है ना। तो अब ये जो सोडियम एल्यूमिनेट है ये एक प्रेसिपिटेट है, ये एक इनसॉल्युबल प्रेसिपिटेट है, ठीक है, यही खास बात है इसकी। और आप देखें एक एग्जांपल और दिखाता हूं, ये कलर चेंज से भी हेल्प करता है आइडेंटिफाई करने में, जैसे कि silver chloride, silver chloride and barium sulphate, ये दोनों ही, ये दोनों ही क्या करेंगे, अब आप प्रिपेयर करते हुए देखेंगे। तो सिल्वर क्लोराइड को क्या करना है, इस प्रिपेयर्ड, अगर मुझे सिल्वर क्लोराइड बनाना है, ध्यान से सुनिएगा, मुझे सिल्वर क्लोराइड प्रिपेयर करना है, कह रहा है how will you prepare a silver chloride, तो सिल्वर नाइट्रेट सॉल्ट लेंगे, देखिए नाइट्रेट सॉल्ट लिया और किसका इस्तेमाल किया, एचसीएल का। सर एचसीएल ही क्यों लिया, या नाइट्रिक एसिड क्यों नहीं ले लिया, या सल्फ्रिक एसिड क्यों नहीं ले लिया? क्योंकि मुझे सिल्वर का क्या चाहिए, क्लोराइड चाहिए। सिल्वर का क्या चाहिए, क्लोराइड चाहिए। सिल्वर की ये रही, मेटल मिल गया सिल्वर का, और क्लोराइड कहां से मिल जाएगा, यहां से, दोनों कंबाइन कर जाएंगे कि नहीं। तो सिल्वर पहले मेटल सॉल्ट से ले लिया और यहां से क्लोराइड कहां से ले लिया, एसिड से ले लिया, दोनों मिल जाएंगे, सिल्वर क्लोराइड बन जाएगा। देखिए बन गया सिल्वर क्लोराइड। देखा बनाने का तरीका, टेक्निक बताया क्या करना है ना, आपको बनाना है, you have to produce what, silver chloride. तो आपने कोई सिल्वर की सॉल्ट ले ली, अब आप सिल्वर नाइट्रेट ले रहे हैं, हो सकता है सिल्वर कार्बोनेट ले लीजिए, ठीक है। तो अब सिल्वर की कोई सॉल्ट ले लीजिए, जैसे मैंने कहा सिल्वर नाइट्रेट, सिल्वर क्लोराइड के अलावा कोई और सॉल्ट ले लीजिए। अब उसको रिएक्ट कराइए एचसीएल से। एचसीएल से क्यों? क्योंकि इसमें क्लोरीन है, इसमें क्लोरीन है, यही क्लोरीन क्या करेगा, इस सिल्वर के साथ कंबाइन कर जाएगा। और आपका पर्पस क्या है, सिल्वर और क्लोरीन को मिलाओ, तभी तो बनेगा सिल्वर क्लोराइड। ये रहा, समझ में आया? पक्का समझ में आ गया होगा। इस तरह से आप किसी भी सॉल्ट को बना सकते हैं, किसी भी सॉल्ट को, ठीक है। अब आपको क्या बनाना है, कार्बोनेट्स की बात करनी है। अगर जो सॉल्ट्स कार्बोनेट्स में होती हैं, हाँ मेटल कार्बोनेट्स में होती हैं, तो क्या होता है, ज्यादातर कार्बोनेट सॉल्ट्स की पहचान क्या है, ये सॉल्ट्स इनसॉल्युबल होती हैं। इसका मतलब है ये प्रेसिपिटेट फॉर्म करेंगी। इसका मतलब है कि जब आप इनको हीट करेंगे तो ये एक इनसॉल्युबल कंपाउंड फॉर्म करेगी। जरा एग्जांपल देता हूं, कार्बोनेट आयंस ऑफ सोडियम, ध्यान से देखिएगा, सोडियम की बात कर रहे हैं। Carbonate ions of sodium get attached to other metals by leaving sodium ion. अर्थात सोडियम अपना कार अपना क्या करता है, कार्बोनेट आयंस को जल्दी छोड़ दे, रिलीज कर देता है, ठीक है ना। और मेटल कार्बोनेट्स क्या करता है, प्रोड्यूस करता है। एग्जांपल के रूप में ये रहा, ये रहा सोडियम कार्बोनेट Na2CO3।
Na2CO3 क्या कर रहा है, जिंक सल्फेट के साथ रिएक्ट कर रहा है, क्योंकि ये जो सोडियम का एटम है ये अपनी प्लेस जल्दी छोड़ देता है, तो ये जिंक के पास रिप्लेस हो जाता है और जिंक इसकी प्लेस ले लेता है। देखिए कार्बोनेट सॉल्ट में क्या हो गया, सोडियम ने अपना क्या कर दिया, प्लेस लीव कर दिया, सोडियम आयन अपनी जगह छोड़ देगा और जिंक उसकी जगह आ जाएगा, एड ऑन हो जाएगा। एक तरह से डबल डिस्प्लेसमेंट ही हो रहा है, बट आपको बस पहचानना है क्या चीज, कि कौन सी सॉल्ट प्रोड्यूस करनी है, जिंक कार्बोनेट प्रोड्यूस करनी है, ये रही। ध्यान दीजिएगा जितनी भी इनसॉल्युबल सॉल्ट्स हैं, ध्यान देने वाला एक बात है, insoluble salts can be obtained from insoluble salts. एक इनसॉल्युबल दूसरे इनसॉल्युबल सॉल्ट से बनाई जा सकती है। तब हम क्या प्रोसेस यूज करते थे, डबल डिकम्पोजिशन, जो कि अभी आपने इसमें भी किया। क्या किया आपने, म्यूचुअल एक्सचेंज ऑफ रेडिकल, एक दूसरे के रेडिकल्स को, पॉजिटिव और नेगेटिव रेडिकल्स को अदला बदली कर दी, बस इतना ही कर रहे हैं, ठीक है ना। अच्छा, इनसॉल्युबल सॉल्ट को अगर आप चाहें तो पहले आप सॉल्युबल सॉल्ट में कन्वर्ट कर लीजिए और बाद में जिस भी चाहें रूप में चेंज कर सकते हैं। और देखते हैं कुछ और एग्जांपल देखते हैं। इनसॉल्युबल लेड सल्फेट, क्या है इस बार, लेड सल्फेट को प्रिपेयर करना है और वो भी लेड के कार्बोनेट से। या तो किससे प्रिपेयर करना है, फ्रॉम लेड कार्बोनेट हो या लेड ऑक्साइड हो। तो ये रहा लेड कार्बोनेट से हम प्रोड्यूस कर रहे हैं। लेड कार्बोनेट रिएक्शन क्या किससे, lead nitrate, sorry nitric acid से। क्या बन गया, लेड नाइट्रेट। आपने एक इनसॉल्युबल प्रेसिपिटेट बनाया, लेड नाइट्रेट बनाया। अब नाइट्रेट, नाइट्रिक एसिड ही क्यों लिया सर, आप ये पूछेंगे। अरे मुझे सॉल्ट में अगर नाइट्रेट चाहिए तो मैं नाइट्रिक एसिड का इस्तेमाल करूंगा, अगर सॉल्ट के रूप में मुझे सल्फेट चाहिए तो मैं सल्फ्यूरिक एसिड का इस्तेमाल करूंगा, क्योंकि सल्फ्यूरिक एसिड मुझे सल्फेट आयंस देगा, ठीक है। अगर सॉल्ट में मुझे क्लोरीन चाहिए तो मैं HCl का इस्तेमाल करूंगा, हाइड्रोजन क्लोराइड वाली जो सॉल्ट है HCl का इस्तेमाल करूंगा। समझ गए? आपको क्या करना है, रेडिकल निकालना है, एसिड से रेडिकल निकालना है। समझ गए? ये तरीका है बनाने का। अब आता है, अब मुझे प्रिपेयर करना है फॉर एग्जाम्पल आयरन क्लोराइड, ठीक है। आयरन क्लोराइड बनाना है, कैसे बनाएंगे? एक तो आसान तरीका है, आयरन को हीट कर दो क्लोरीन के जार में, काम खत्म। आयरन एक मेटल है, क्लोरीन एक नॉन मेटल गैस है, कंबाइन हो जाएगी, आयरन क्लोराइड बन जाएगा। ये रहा, ये रहा reaction, iron heated over the chlorine, क्या बन गया, आयरन क्लोराइड। अब ये देखिए कैसे होगा, सिर्फ डायग्राम देखना है, प्रिपरेशन इसकी, प्रोसीजर इसका नहीं याद करना है, प्लीज प्रोसीजर नहीं याद करना है, मैंने सिर्फ समझाने के लिए आपको ये प्रोसीजर दिखाया है। आपको सिर्फ इसके क्या करना है, रिएक्शन आने चाहिए, हाउ आना चाहिए, क्या चीज कैसे बनेगा ये आपको step by step procedure, reactants क्या होंगे, है ना, थिंग्स टू सेव क्या करना है, प्रिकॉशन क्या करना है, ये सब याद नहीं करना है, ठीक। आप बस ध्यान दीजिए क्या हो रहा है। क्लोरीन गैस को हमने क्या क्या इंट्रोड्यूस किया, ये रही क्लोरीन गैस को जार में इंट्रोड्यूस किया, क्लोरीन को ड्राई कर दिया क्योंकि एक बहुत ही हाईली पानी में सॉल्युबल गैस होती है क्लोरीन। इसको ड्राई करने के लिए क्या किया, सल्फ्यूरिक एसिड का इस्तेमाल किया। यहां से ड्राई क्लोरीन गैस को पास किया किसमें, रेड हॉट आयरन में, कंबाइन हो गया रेड हॉट आयरन क्या प्रोड्यूस कर गया, सॉलिड आयरन क्लोराइड। काम खत्म, है ना, सिंपल। चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। आपको सिर्फ क्या करना है, इसका ये रिएक्शन आना चाहिए, हाउ आना चाहिए, आपको डिटेल्ड प्रोसीजर, स्टेप्स, प्रिकॉशन नहीं आने हैं। अब आपको बनाना है जिंक सल्फेट। क्या बनाना है, zinc sulphate and iron sulphate, ठीक है। पहले बात करते हैं जिंक सल्फेट की। देखिए जिंक सल्फेट, आप जिंक की सॉल्ट ले लो कोई, जैसे हमने लिया जिंक सल्फाइड, आप जिंक की कोई और सॉल्ट ले सकते हैं, जिंक क्लोराइड ले सकते हैं, जिंक की सॉल्ट होनी चाहिए। और एसिड में कौन सा एसिड लेंगे, सल्फ्यूरिक एसिड, क्योंकि इसी में होता है सल्फेट, इसी में होता है सल्फेट। देखिए बन गया जिंक सल्फेट, समझ गए ना। तो आपको जिंक सल्फेट सॉल्ट बनानी है, आपने क्या किया, जिंक का सल्फाइड आयन लिया, मतलब सॉलिड जिंक ले लिया। आप सिंपल जिंक भी ले सकते हैं, ध्यान दीजिएगा, क्या सिंपल जिंक, सिर्फ जिंक मेटल ले सकते हैं, एस यहां पर सॉलिड के लिए है। जिंक को आपने एज अ जिंक के ग्रेन्यूल्स आते हैं ना बाजार में, वो ले लिया, जिंक को रिएक्ट कराया, जिंक सल्फेट फॉर्म हुआ, हाइड्रोजन गैस रिलीज हुई। इस जिंक सल्फेट में क्या किया, पानी ऐड कर दिया, वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन ऐड कर दिया, और ये व्हाइट विट्रॉल बन गया, ठीक है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, जिंक को जिंक सल्फेट बना सकते हैं। सिमिलरली आयरन सल्फेट बनाना है, यही सेम प्रोसीजर है। आयरन को सल्फ्यूरिक एसिड से, याद रखिएगा सल्फेट बनाना है इसीलिए सल्फ्यूरिक एसिड, क्या चीज, सल्फेट बनाना है, आयरन का SO4 बनाना है। तो आयरन लिया, हीट किया, सल्फ्यूरिक एसिड के साथ बन गया आयरन सल्फेट। रिएक्शन पहचानिए और कुछ नहीं, याद रखिएगा ये ना डायग्राम आना है ना स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर आना है, सिर्फ मेकिंग आनी चाहिए आपको। How from iron can you prepare iron sulphate, ये क्वेश्चन आएगा, समझ गए क्या क्वेश्चन आने वाला है इस टॉपिक में। How will you prepare lead chloride, ठीक है, आपको ऐसे कहेगा यूजिंग दिस, ऐसा हो सकता है नाम दे दे, बस इतना करना है। तो आप देखिए लेड क्लोराइड बनाना है, ये रहा, आपने लेड नाइट्रेट ले लिया, लेड की नाइट्रेट सॉल्ट ले लिया और उसको क्या किया, एचसीएल से रिएक्ट कर दिया, हो गया लेड क्लोराइड। और क्या है, और निकला नाइट्रिक एसिड।
देखा, उसी तरह से कैल्शियम कार्बोनेट। प्लीज रिएक्शन पे ध्यान दीजिए, न डायग्राम करना है, न प्रोसीजर करना है, न कुछ और करना है। आपसे पूछा जाएगा how this salt is prepared, आपको हो सकता है कंपाउंड दे दिए जाएँ, ठीक है, और कंपाउंड नहीं देंगे तो आप अपने मन से बना लीजिएगा, ठीक है। मैं आपको एक ट्रिक से सिखा भी दे रहा हूं फिर से। ये रहा, अब आपको कैल्शियम कार्बोनेट बनाना है। देखिए आपको कैल्शियम कार्बोनेट बनाना है, आपने कैल्शियम क्लोराइड सॉल्ट को लिया और क्योंकि कार्बोनेट बनाना है, प्लीज ध्यान दीजिए, आपने यूज किया सोडियम कार्बोनेट। देखा, यहां पर कैल्शियम क्या करेगी, इसको डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन से क्या करेगी, कैल्शियम कार्बोनेट बन जाएगी। देखिए कैल्शियम यहां से और कार्बोनेट यहां से, और ये बचेगा कौन, सोडियम क्लोराइड। देखिए हम इसे कहेंगे डबल डिस्प्लेसमेंट, डबल डिकम्पोजिशन। इस तरीके से सॉल्ट बनाई जा सकती है। क्लियर है? नहीं क्लियर है? एक एग्जांपल से अपने मन से करूं, चलो हम लोग करते हैं। How will you prepare a salt called as zinc sulphate? How will you prepare a salt zinc sulphate? ठीक है, हमें क्या बनाना है, जिंक सल्फेट। तो क्या करते हैं, जिंक को ले लेते हैं, ठीक है, जिंक को रिएक्ट करा देते हैं सल्फ्यूरिक एसिड से। क्या होगा देखिए, जिंक क्या करेगा, जिंक इस हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर देगा, हम इसे डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन कहते हैं। तो जिंक सल्फेट और प्लस हाइड्रोजन गैसेस फॉर्म। अब आप पूछेंगे कि सर जिंक सल्फेट बनाना था तो आपने सल्फ्यूरिक एसिड क्यों लिया? क्योंकि सल्फेट चाहिए आपको, इसमें जो सॉल्ट का जो प्रोडक्ट है आपको क्या चाहिए, सल्फेट चाहिए। तो ये रिएक्टेंट्स, ये जो रिएक्टेंट्स हैं ये आपको सोचना है, ठीक है, किस बेसिस पे, अपने प्रोडक्ट के बेसिस पे। मेरा प्रोडक्ट क्या है, मेरा प्रोडक्ट है ये जिंक सल्फेट। तो प्रोडक्ट को ध्यान रखना है, सल्फेट है तो सल्फ्यूरिक एसिड का इस्तेमाल करिए, क्लोराइड है तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड का इस्तेमाल करिए, नाइट्रेट है, मान लो कहता जिंक नाइट्रेट प्रोड्यूस करो तो मैं नाइट्रिक एसिड का इस्तेमाल करता। क्लियर है कुछ कुछ? अगर कहता कि यहां पर, अ, कार्बोनेट प्रोड्यूस करना है तो मैं कार्बोनिक एसिड भी इस्तेमाल कर सकता हूं या मेटल कार्बोनेट का भी इस्तेमाल कर सकता हूं। So this brings to the end of the entire, entire chapter, ठीक है, क्योंकि अब ये सारा कुछ मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिया है, अब बस रिपीटेशन है, ये सब मैंने डिस्कस कर लिया है। And this brings to the end of the entire chapter. पूरा ये ढेर सारे रिएक्शन मत याद करिए, ठीक है, बस आप प्रिपरेशन समझ लीजिए जैसे मैंने दिखा दिया, ये सब वही है, देख लीजिए।
It is just for your reference, ठीक है। और this brings to the end of the entire chapter acid bases and salts, and to join all the live sessions and recorded lessons, क्योंकि ये रिकॉर्डेड लेसन्स आपके एक सिस्टमेटिक प्रिपरेशन में मदद करने वाले हैं। हाँ, मैं हर दिन आपके लिए 8 बजे एक रिकॉर्डेड लेसन, जो कि हमारा प्रिपेयर्ड टाइम शेड्यूल है, उसके बेसिस पे दे रहा हूं, और हर दिन आपको क्या कर रहा हूं, शेयर कर रहा हूं लाइव लाइव सेशन का लिंक, कहां, हमारे, अ, टेलीग्राम चैनल पर, और आपको ढेर सारे एक्सक्लूसिव कंटेंट हम प्रोवाइड कर रहे हैं थ्रू एजुकार्ट। हाँ, डिस्क्रिप्शन में जाइए, चेक करिए, आपके लिए ढेर सारे पीडीएफ कंटेंट्स हैं एब्सोल्युटली फ्री। सो मिलते हैं अगले लेसन वीडियो में। बाय, टेक केयर।